कि आई चलो आई इस एड आप क्विकली इधर और उदर इत्ती जगह खाली यार कुछ तो एड़ेस्ट करो ऐसा मत करो यार आइस दोस वो आर कमिंग राइट साइड में राइट साइड में उदर भी जगह खाली है वो बीच में इधर फिर्स साइब में गूद मॉर्न एवर्यवन येस जित्य लोग ऑनलाइन अफलाइन गनेक्टे है झाली है भाई सिर्फ जो भी भाई सुनना तू कैमरे के बास बटाए इस साइड आजा वो गल्ती से भी हलाना तो पूरा गेम अल जाएगा सिर्फ इस साइड आजा गल्ती से भी वो नहीं हलना चाहिए वो पीछ रख बीछ रख बीछ रख सुना यह आपस के, अगे, डन, रितेश भाव चालू गरू, चालू गरू, बंद करू, चालू करू, नहीं नहीं आरवेसा मत करू, चलो, I am sure it is done, let's get started, okay, अच्छो, good morning, यह, तो कैसा रहा आप सब का कल का पेला दिन, कल बहुत जोशता, मैं आपको बताँ, आप लोग का दिन कैसा रहा होगा, कुछ लोग कुछ लोग क्या कर रहा है मालम है घर पे गए सिर्फ बेड दिखा एंड बेड वाज लेक आज़ा मिला बच्चा इतनी वेनत नहीं करते आज़ा जो सोय यह सीधा सुबह उठे हैं कुछ तो सबसे पहले बाहर जा करके हाँ ऐसे इंसान है यह लोग छोड़ते नहीं है कुछ को समझ में आया हूंगा भाई अपन बहुत गलच जगा आ गए यह क्या है ऐसा थुड़िन होता है कुछ लोगों को एकदम पहले दिन ही सीरियसने सागय होंगा ने ने अपन पहले दिन से पढ़ेंगे तेरा भाई तेरा भाई फर्स्ट अटेंब में रैंक लाएगा ठीक है यह ना ऐसा होता है पहले दिन तो कुछ लोग अपने घर में कॉल करके बीटा कैसा गया लेक्चर हाओ मम्मी खाना खाया हा मम्मी और इतना उधास क्यों है कुछ नहीं है मम्मी अपन बता भी नहीं सकते कि अपने साथ हो क्या रहा है पहली बार तुम सब को समझ में आयोंगा कि Foundation में जीता कॉंटेंट था उसका टेन टाइम यहाँ पर अल्रड़ी है है yes but एक बात समझ के रहो को everything will go on and it will work चलो आ रहा है आ रहा है मेरे जहन में आ रहा है कल हम लोग ने कुछ पड़ा था let's revise बोलो हां अचा कितने लोग ऐसे हैं please एक बार हाथ उटाओ जो कल नहीं थे आज हैं कल नहीं थे आज हैं okay okay ठीक है बटा डरना मत यहां सब देखके डरना मत चलो let us start let us start आपको अगर याद हो मुझे याद आ रहा है हाँ who is the father of income tax sir james पहली बार full-fledged में act आया था in the year 1922 फिर आपको अगर याद हो तो आजादी के बाद act बना था in the year 1961 everybody please participate yes okay इसके बाद हम लोग ने देखा था कि यह income tax act है okay so यह जो act है इसके अंदर में कितने section है to 98 किते schedule है 14 schedule is the act applicable to whole of India yes the act is applicable to whole of India what are the components of income tax मतलब income tax के साथ क्या सीप act पढ़ना पढ़ेगा या rules भी पढ़ने पढ़ेंगे क्या notification भी पढ़ना पढ़ेगा क्या circular भी पढ़ना पढ़ेगा क्या case law भी पढ़ना पढ़ेगा अरे हाँ भई हाँ yes ऐसी चीज विच इस अ क्म्यूनिकेशन अफ चैनी चेंज इस कालद आज circular notification yes अच्छा internal communication of department के लिए circular all notification dash months before exam are applicable six months before are applicable अच्छा मुझे एक बात बताईए यह जो case law है यह भी हमको साथ साथ में पढ़ने है yes इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि act के अंदर क्या होते है act के अंदर में section होते हैं subsection होते हैं फिर क्या प्रोवाइजो प्रोवाइजो क्या होता है बिटा exception to section येस इसके बाद हमने देखा था वो अरे वो अरे वो schedule schedule के अंदर में क्या दिये हैं formats and tables याद आ रहा है क्या मालिक आपको अच्छा तो हमने इस भाई के घर पे raid मारी थी अगर तुम्हें यहां दो तो इस भाई के घर पे raid मारी थी ये भाई चिलाने लग गया था क्या हमार पास power है ये भाई चिलाने लग गया था क्या हमार पास power है तो आप सभी मुझे बताइए क्या article number 265 no taxes can be आवाज ना आई no taxes can be levied or collected ना ना भाई बहुत सारे लोग बोल नहीं रहे जिसने आवाज नहीं निकाली revision में उसको छे attempt की गसम चलो हाँ article number 265 no taxes can be levied or collected except by authority of law तो यहां पर हमने देखा था क्या मोधी जी रात में आ करके कह सकते भाई और वहनो नोट बंद हो सकते हैं टैक्स नहीं आ सकता है एक दिन में yes or no तो इसके लिए अगर किसी भी तरगा का टैक्स भारत के अंदर में लगाना है आपको कोई law चाहिए यह law किसी authority के द्वारा पास होना चाहिए हाँ so who makes law in India who passed the law in India क्या पार्लेमेंट सेशन में नहीं है तो भी भारत में कानून बनाया जा सकता है अच्छा इसके बाद में कई बच्चों ने कल मेरे से एक और सवाल पूछा था तो मैंने कहा मास का यह सवाल हो सकता है तो मैं कह दूँ उन्हें ने कहा सर यह ordinance word क्या होता है मैं फिर एक बार आपको बता दूँ, ordinance का मतलब होता है temporary law. Ordinance का मतलब क्या होता है? Temporary law. जब भी कोई ordinance पास हो गया, इसके बाद जब भी parliament वापस setup होता है, तो इस ordinance temporary law को parliament में क्या कर जाता है? approval मिल जाता और वो या तो mandatory law बन जाता है या तो फिर उसे क्या कर दिया जाता है खतम कर दिया जाता है उस temporary purpose के लिए so technically ordinance is nothing but a temporary law अच्छा इसके बाद इसके बाद हम लोगों ने समझा था levy, levy का मतलब क्या करना है impose, collect collect का मतलब क्या है, सिर्फ collection प्रिशन या recovery भी आता है recovery भी, हाँ, तो भाईया parliament के पास power है या तो president के पास power है हम लोगों ने देखा था या तो parliament के पास power है yes or no, या तो parliament के पास power है या तो किस के पास power है, president हाँ, में को एक और चीज़ याद आई थी ये जो tax collect करने का power है ये सिप center के पास है yes or no, yes आपको याद होगा article number article number article number 246 union list के अंदर में entry number 82 taxes on income other than on agriculture yes, agriculture पे tax collect करने का power ही नहीं है या center के पास नहीं है शानदार, तो किस के पास है state, collection फिर भी कौन करेगा center और क्या बाद में इसे divide किया जाएगा Modi ji divide करेंगे, president divide करेंगे president divide करेंगे as per the recommendation of finance commission Malik, हाँ अरे हाँ ठीक है, सो जितने भी taxes and duties collect किये जाएँगे, center or state के बिट में divide किये जाएँगे, ऐसा लिखा था article number 273 में yes, हमें कितने हमें कितने हमें कितने ये पढ़ने हैं बताओ, हमें दो चीज पढ़नी है कल हमने सिर्फ एक ही वर्ड पढ़ पायते भाहिसा भाहिसा कल एक ही वर्ड पढ़ पायते बहुत लोग शौक हो गए थे, एक ही वर्ड कैसे पढ़ा हमने हमने बुला हम तो एक इवर्ड पढ़ेंगे कल हमने सिर्फ एक्ट पढ़ा कल हमने सिर्फ एक्ट पढ़ा अब एक्ट पढ़ने के साथ साथ बहुत सारी चीजे हैं जो हम लोगों को समझनी पढ़ेगी हमें सबसे पहले तो ये समझना पढ़ेगा How law works आखर ये जो law है ये work कैसे करता है आखर ये जो law है ये work कैसे करता है तो आज मैं आपको सम्झाने जाना हूँ तीन मेकानिजम के किस तरीके से क्या करता है बिटा law work करता है Understand how law works आईए Give the heading How law works सबसे पहले है law makers law implementers law interpreters समझे तीन मेकानिजम है law maker law implementer and law interpreter मन में यार कभी-कभी ये सवाल आता होगा कि यार कैसे पता चलता है कि amendment करना है क्योंकि कल मैंने आपको समझाया direct act एक ऐसा subject है जिसके अंदर में amendments आते है तो कभी सोच के देखे कैसे पता चलता होगा कि क्या amendment करना है ऐसा होता होगा क्या कि वो law की देवी नहीं है आँखों में पत्टी बंदी होती है वो दिधी ठीक है वो आती होगी law maker को बोलती है हेलो सुनो ना उठो ना यार ठीक है सो कल से एक नया law बनाना है ऐसा होता होगा तो समझता कैसा होगा कि यार लोग किस point पे बनाना है एक question आता है समझता कैसा होगा अभी जैसे अगर आप देखिए आप लोग जब भी आजकल YouTube उपन करते होंगे तब आप क्या करते होंगे देखना है एक एड देखते होंगे रात में गेम खेला नो यहां पे वो pause ले लेते हैं और कोई तकलीब आ गई तो जंगली रमी पे आओ ना महराज याद आ रहे गया रात में गेम खेला अब question आता है रात में कौन सा गेम है और इसमें तकलीब भी आ गई अगर मान लग तकलीब आ भी गई तो जाना कहा है जंगली रमी पे अब सुझिए ये एक नई चीज चालू हो गई dream 11 हो गया रमी सरकल हो गया अब दिखिए नई चीज चालू हो गई लोग इसमें पैसा भी लगा रहे और पैसा कमा भी रहे लोगोंने तो करोड़ो रुपे कमा लिया as per day ठीक है अब question arise हुआ ये जो करोड़ो रुपे ये लोग कमा रहे है इसका taxability के लिए कोई law था ही नहीं तो lawmaker कैसे decide करते है lawmaker क्या करते है सबसे पहले present situation को समझते है कि present situation में किस चीज की need की ज़रू होता है recent times में आप लोगों ने देखा हुआ कि बहुत सारे लोग क्या कर रहे है bitcoin, ethereum, जिसको हम क्या कहते है crypto currency तो crypto currency का trade चालू हो गया इसके उपर एक बहुत बड़ा discussion चालू हो गया whether it should be legal, illegal yes, अब इसके उपर law की ज़रूती these are the latest update तो जब भी कोई latest update होता है किसी भी country के अंदर में lawmaker सबसे पहले क्या करते है इसके उपर bill बनाते है तो lawmaker सबसे पहले क्या करते है law बनाते है, understand they make law तो सबसे पहले they make law इसको हम क्या कहते है called as bill याद आ रहे गया called as bill तो इसको कहा जाता है bill सबसे पहले इसको क्या कहा जाता है bill called as bill तो यह लोग सबसे पहले bill बनाते, bill is nothing but a draft law yes or no, draft law draft law जाता है both houses of parliament both houses of parliament और parliament session में नहीं है president yes, इसके बाद इसको क्या मिलता है president ascent और president ascent के बाद यह क्या बनता है act तो आए गाए इस यह तो आप अपने बच्पन से पढ़ते आ रहे हो सबसे पहले bill होता है बस कल आपको नया समझ में आया bill का drafting किसके थू होता है M O L J ministry of law and justice ठीक है फिर वो respective ministry के साथ बैठते है अब जैसे income tax related है तो ministry of finance के साथ बैठेंगे और उनके साथ एक combined discussion सर एक मिनिट ministry of law ही बना सकती थी इनकी क्यों जरौत थी आपके मन में सवाल उटना चाहिए कि भाई अगर income tax related matter है तो उसे ministry of finance बना सकती थी ministry of law and justice को जूडने का काम था जूडने का काम इसलिए था कि ministry of finance को यह नहीं बता ना कि criminal हम कोई provision ऐसी नहीं अट्रेक कर दें जो criminal law or other law से impact कर रही हो जो criminal and other law से impact कर रही हो yes or no तो इसलिए वो दोनों बैठ करके बिल बनाते हैं अच्छा जी फिर यह जाता है both houses of parliament पहले लोकसभा फिर राज्यसभा अगर यह finance issue है तो पहले लोकसभा में जाता है और फिर यह कहां जाता है राज्यसभा में प्रेसिडेंट असेंट अब अंडर्स्टाइंड कीजिगा जैसे ही यह law बन गया सिर्फ law बनना काफी है सिर्फ act काफी है या rules भी लगेगे rules भी लगेंगे मतलब इसको implementation करना पड़ेगा अब आप सोच के देखिए कानून तो हम लोगों ने बना दिया लेकिन implement करने के लिए permanent body चाहिए क्या सरकार implement कर सकती है well the answer is no पूछो क्यों क्योंकि सरकार हर 5 साल में बदल रही है we need a permanent body irrespective of what is government or whose government it is are you getting the point हमें कोई फरक नहीं पड़ता की यह सरकार किसकी चल रही है we need a permanent body सरकार आएगी जाएगी एक permanent body जो यह revenue को collect करेगी इसके law को implement करेगी yes or no no doubt it will function under the ministry of finance only but you need a permanent office जो इसको क्या करते रहे implement चाहे सरकार कोई भी हो किसी भी तरेके का political setup हो so law implementer बनाए गए क्या आप जानते हैं दो law implementer बनाए गए CBDT and CBIC CBDT and CBIC ऐसे दो law implementers बनाए गए CBDT जो है यह किस से related matter handle करता है CBDT यह DT से related matter matter handle करता है CBIC यह IDT से related matter handle करता है CBIC यह IDT से related matter handle करता है यह law को implement करवाते हैं मतलब technically rules बनाने का काम हो गया notification लाने का काम हो गया circular लाने का काम हो गया वो सब यह लेके आते हैं are you getting the point अब देखिए हम कहते हैं न law में कैसे amend होता है पहला law maker current situation को देख करके समझता है कि किसी law की जरूरत है बरबर है अब law तो उसने बना दिया लेकिन ground reality उसको पता है क्या ब्रो अरे हाँ या हाँ answer is ना उसको ground reality नहीं पता जैसे मैंने आपको कल भी example दिया था continue करते हैं law maker ने बना दिया कि या आधार जरूरी है return बरने के लिए लेकिन non-resident आया कि नहीं आया इशू non-resident आ गया non-citizen आ गया यह बोलेंगे हम कहां से आधार बरेंगे यार हमारे को तो तुम आधार दे ही नहीं रहो जब आप मेरे को आधार दे ही नहीं रहो में return कहां से बरूँ yes तो ground reality के issues law maker को नहीं समझ रहे तब जाके law implementer suggestions देता है rules बनाता है notification लाता है circular लाता है कि sir आप law maker ने law बनाया दिल्ली में बैठके बहुत अच्छी बात है लेकिन ground reality हमारे को समझ में आ रही है अब जैसे मैं आपको समझाता हूँ ground reality क्या होती है अगर देखा जाए तो भारत के अंदर में जम्मो कश्मीर, मेगालिया और आसाम यह तीन जगह एक issue है अब issue क्या है मैं आपको समझाता हूँ यह क्योंकि दूसरे देशों से connected borders होने के कारण बहुत सारे वहां के लोग क्या कर रहे है illegally आकर के यहां पर बस रहे है आपको अगर पता होगा तो बहुत सारे लोग बंगलादेश से आकर के West Bengal नहीं अदर जा रहे है यह देश में हमारे issue चली रहा है अब problem समझ ए एक basic understanding समझना ठीक है यह बंदा बंगलादेश से भारत आ गया ठीक है यह मेरा भाई बंगलादेश से कहा आ गया भारत अब issue समझ ए क्या है lawmaker ने law बना दिया आधार जरूरी है return भरने के लिए ठीक है यह इंडिया में आ करके इसने मस्त धंदा चालू कर दिया business ठीक है इसने धंदा चालू कर दिया अब issue समझी है documents illegal बन सकते हैं हाँ यहाँ तुम ली जामते हो गाड़ी चलाना आए ना आए पर लड़की के पास driving license तो आई ही जाता है गलत बोल रहा हूं हाज क्या रहा है भाई बहुत कम लोगों में talent होता है left indicator दे के right में मुणने का लड़की आइसी नहीं चलाती ना जबरदस्ती कुछ भी है ना आता है उनको parking में लगाते है ऐसा नहीं होता है है ना कुछ भी सोचते है मैं हूँ ठीक है भले उनकी height ना हो क्या हुआ अब समझ मेरे बच्चे यह भाई ने अपने business चालू कर दिया यह आया कहां से बंगलादेश फेक डॉक्यमेंट के भरो से भाई ने बना दिया आधार पकड़ाधार बरबर है अब मेरी बात सोच करके देखो अगर इसको आधार दे दिया तो don't you think इसे Indian citizen मान करके इंडिया के वेक्तियों को जितने rights है इसको भी देने पड़ेंगे जितने benefit है इसको भी देने पड़ेंगे जितने provisions है इसके लिए भी लागू हो जाएंगे पर यह legal है या illegal है अरे मतलब entry इसका legal है या illegal है अब मेरे को एक बात बताईए जब तक यह clarity नहीं आ जाती या इस बात पर provision नहीं बन जाता कि भी या इसकी citizenship ही legal है या illegal अगर हम इस पर आधार की applicability दे दे या इसको आधार लगा दे तो भारत में तो problem हो जाएगी एक तरफ दिखेगा भारत की population बढ़ रही है पर problem भी तो आएगी न क्योंकि ये वेत्ती है यहां आ गया अब सरकार ने क्या किया ground reality जम्मो कश्मीर, आसाम and मेगालिया इनमें क्या किया आधार की applicability को side कर दिया आधार की applicability को क्या कर दिया side उन्होंने बुला भी है यहां के लोगों को हम जब तक कि यह इंशौरनी हो जाते कि citizen है या नहीं है तब तक कि हम इन पर आधार की provision लगाएंगे नहीं अब समझे है, क्या हुआ जरा समझे है ये वेक्ति मेगालिया में है income तो अन कर रहा है income अन कर रहा है तो return भरना पड़ेगा हाँ आधार है क्या law maker ने तो law बना दिया आधार लगेगा ground reality क्या है आधार मिल रहा है क्या इसको मेगाले में अब समझ में है problem क्या है अब इस problem को कौन communicate करेगा implementer communicate करेगा तो next year जब amendment आएगा law implementer बताता है के sir आपने दिल्ली में बैठके कानून तो बना दिया you made the law by sitting in दिल्ली but it cannot be applied in Jammu Kashmir आसामन में गाले आ so it is not only non-resident it is also the people who are questionable as resident इन के लिए भी आपको exception लाना पड़ेगा तब जाके next year क्या आता है amendment so ये law implementers क्या करते है law implementers make rules bring notification bring circular suggest changes तो central board of direct taxes and central board of indirect taxes and custom CBIC का full form central board of indirect taxes and customs ये क्या करते हैं ये law को implement करने में help करते हैं तब जाके पता चलता है अगले साल क्या आने वाला है amendment तो किसी के सपने में नहीं आती वो law की दी दी बताने के लिए कि भी है तेको amendment करना है this is the practical implication जिसके कारण क्या आता है amendment आता है अब आप मुझे सोच के बताईए अब आप मुझे सोच करके बताईए lawmaker ने law बना दिया implementer ने उसे क्या कर दिया implement कर दिया लेकिन क्या question आ सकता है मेरे को applicability को ले करके मतलब as a taxpayer can there be dispute between income tax department and assessi yes or no can there be dispute yes अब जैसे मैं आपको एक छोटा सा example बताता हूँ इस बात को हम आगे और discuss करेंगे अब मुझे एक बात बताईए एक theater था theater का नाम था Priya Theater based on real facts तीक है अब Priya theater के पास होता क्या था कि जो आसपास के local गुंडे थे ये लड़कियों को परिशान करते थे वहाँ पर जो family आते थे उनको परिशान करते थे और इससे theater का business कम हो रहा था अब theater वाले ने क्या किया उनको amount pay करना चालू किया हमारे आदेवे customer को तुम छेड़ोगे नहीं बरे बरे ये जो खर्चा किया क्या प्लीज मेरे जनल एंट्री पास कर सकते है इसकी क्यों नहीं कर सकते भाई पैसा तो धंदे से ही दोगे चलो तुमने एक निकाल करके चेक दे दिया भाव को अब तुमने निकाल करके दे दिया अब जनल एंट्री पास क्या हुई protection money paid ऐसे कभी जनल एंट्री सुनी है पत्प्रिया थेटर दिट प्रोटेक्शन मनी पेड तो कैसन बैंक अन उन्होंने बा काईदा P&L को डेबिट किया protection money paid matter A.O के पास गया A.O assessing officer income tax officer, matter a.o के पास गया, यह क्या, क्या इदरा क्या पी किया यह किस protection का payment है यह और इतना इतनी लगता अन्होरा सर यह ऐसे गुंडे थे, business नहीं करने दे रहे थे एक मिनिट, इस तरीके का कोई भी payment भारत का सम्विधान अलाव नहीं करेगा मैं इसे disallow कर रहा हूँ, आपके profit में add back कर रहा हूँ यह सर एक मिनिट, आप इसे add back नहीं कर पाएंगे, it's a business expenditure मेरे business को protect करने के लिए, protection के लिए है मेरे business को, अरे मेरे business को protect करने के लिए मेरे को यह खर्चा करना पड़ेगा, you have to allow it hello, आपने यह पूलिस को दिया होता, as a bribe, तो भी allow नहीं करता मैं because it is a breach of law, ऐसा थोड़ी में, sorry एक मिनिट, breach of law होगा पर मेरे धंदे के लिए तो है, आप जिस income को tax करना चाहरे है न वो उसी धंदे से आ रही है तो आपको अगर tax करना है तो यह खर्चे का deduction मेरे को देना पड़ेगा matter आ गया, can protection money or expenditure genuinely incurred for the purpose of business क्या हम इसे income tax मेरे deduction ले सकते, issue आगया अब law क्या बोल रहा है, lawmaker ने तो law बनाया, कोई भी breach of law के लिए क्या नहीं करोगे deduction नहीं देंगे, एक और, Tara Singh अपना truck लेके जा रहा था Tara Singh को जानते हूं नहीं जानते हूं, गदर भाव वाले अपने ट्रक लेके जा रहा था मैं निकला गड़ी लेके, रस्ते पर वो सड़क पर मोड आया, पर signal दिखा ही नहीं उसने वो गड़ी उटते छोड़ाया, अब यहां पर ट्राफिक वाले ने penalty लगाया अब यह penalty pay किया, तब जाके ट्रक छूटा और आब ट्रक वापस चला अब यह penalty paid थी, हाँ यहाँ, ठीक है, ट्राफिक, infringement, payment, done, आपने तो P&L को debit कर दिया, यहो, है, क्या, hand pump, allow कर, ने तो hand pump, यह hand pump उदर रहते है, इंडिया अल्रेडी डेवलप्ट है, हमारे पानी के supply आते, वो सब ठीक है, allow करना पड़ेगा, genuine business expenditure, अगर मैं यह खर्चा करता ही नहीं, आगे ट्रक चलता ही नहीं, तो आप जिस income को tax करने जा रहे हैं, वो मेरे लिए business का genuine expenditure था, पर बताइए, किसी भी law को तोड़ने के लिए जो खर्चा किया गया है, क्या उस income tax deduction दे दे, यह तो bribe को भी legal बना देंगे, income tax ही bribe को legal बना देगा, bribe paid, general entry pass, bribe paid account, debit to cash and bank, हो भी सकता है ऐसा कुछ, नहीं, lawmaker ने law बनाया है, implementer ने implement किया, लेकिन business owner Tara Singh तो यह बोलेगा न, यह जो खर्चा किया है, यह मैंने genuine खर्चा किया है मेरे business के लिए, पर यह allow किया जा सकता है, नहीं, it's a question mark, तो इसके लिए आते है law interpreter, law interpreter कौन होते हैं, अगर कभी भी dispute आ जाए, तो resolve dispute between, बूलो न, assessi and department, assessi मतलब वो वेक्ती जो tax pay करने के लिए liable है, between assessi and department, तो बता यह दोनों के बीच में जब जगडा हो जाता है, assessi के रहा है, यह मेरे business का खर्चा है, आपको deduction देना पड़ेगा, department के तनना, किसी दूसरे law को तोड़ करके मैं तुम्हें deduction दू, ना चॉलबे, आटा चॉलबे ना, सर देखे, जन्यूनली मेरे business के लिए है, matter गया court में, imagine a court room, department, यह कोन है, Tara Singh, my lord, who, my lord, traffic signal पे, breach करके payment करके आए है, यह इसको business expenditure के रहे है, कैसे allow कर सकता हूँ, अगर मैंने इसको allow कर दिया, हर व्यक्ति law तोड़ेगा, और law तोड़ करके profit reduce कर देगा, P&L को debit करके, P&L में खर्चा debit, profit कम, अगर मैंने इसको allow कर दिया, यह आदमी तो आज ही debit करके profit reduce कर देगा, मतलब इसको तो penalty का डरी नहीं रहेगा, यह बोलेगा, penalty लगती है, लगे, income tax बचाएंगे, लगने दो penalty, कोई तकलीप नहीं है, हो गया तोटा, बाप आए मोठा, चलने दो, यह तो सब करते रहेंगे, माई लॉड, इसको सम्झा दीचे, अगर मैं ट्रक नहीं छुडाता, तो ट्रक चलता ही नहीं, फिर काई की income tax करते हैं, अरे भाया, ट्रक में माल जाता है, और उस माल को बेच के जो income आ रही है न, उसको tax कर रहे हो तुम, कैसी गंदी अश्लील बाते कर रहे हैं, मैं जानता हूँ तुम गुड्स लेके जा रहे हो, मैं तुम्हारे बाकी के खर्चा अलाओ कर रहे हूँ, पेट्रोल, रिपेर्ज, घर्चा, पेनल्टी अलाओ नहीं करूँगा, अगर मैंने अलाओ कर दी, तो यह तो इल्लीगल हो जाएगा, मैं तो ब्राइब को प्रमोट कर रहे हूँ, मैं तो इनके लौ तोड़ने को प्रमोट कर रहे हूँ, इनकम टैक्स किसी का घर तोड़ करके अपना घर जोड़ने ही सकता, इमोश तलमा तो पॉइंट पया, पर मेरा तो बिजनस का ख़चा है ना सर, वो नहीं करता तो दंबा कहां से करता, बरबर, अब यहां पर आप कोई भी सिचुएशन इमाजिन करी है, किसी भी बिजनस की करी है, एक बुलेगा लीगल है, लीगल नहीं है, दूसरा बुलेगा मेरा तो घर इसी से चल रहा है, जो नहीं समझे तुम ट्रकी समझो, तुम ट्रकी समझो, वह ठीक है, है न, वैसे समझे के लिए बहुत दूर जाने की जरूत नहीं थी यहां से, यह सामने जो सैंड्वीच बेच रहे हैं, उनकी बात करूँ, वह सड़क पे इल्लीगल बेच रहे हैं, कैसे गंदी बाते सोचते रहते हैं, अब आप सोच के देखिए, हर बिजनस के लिए जो तुमने सोचा वो भी, इशू तो यह आता न, जो तुम सोच रहे हो उसके लिए भी इशू तो यह आता न, एक बोलता कि बिजनस करना है, यह बोल रहा है मेरी जरुरत है बिजनस है, यह बोल रहा है बहिए यह इल्लीगल है, अब आपके हिसाब से यह matter dispute का हुआ या नहीं, यह dispute का matter जाता है, कहां, सबसे पहले, आपके हिसाब से, आपने foundation में पढ़ाता है, दो लोगों के बीच में dispute matter कहां जाता है, matter कहां जाता है, court, I will file a suit, income tax में ऐसा नहीं होता, income tax में पहले, ITAT में जाता है, उसके भी पहले, matter जाता है, appeal में, सबसे पहले कहां जाता है, appeal, सबसे पहले जाता है, appeal, appeal से जाता है, ITAT, ITAT से जाता है, high court और high court से जाता है, supreme court, सर हाई कोट और सुप्रीम कोट तो हमको समझ में आ गया दिखो ठीक है यह अपील और हाइट क्या होता है अपील मतलब सबसे पहले यह आपका डील कर रहा है आप उसके हेड के पास जाते हो CIT अपील आप कमिशनर के पास जाते हो कमिशनर को बुलते हो आप अपने ओफिसर को समझादो समझादो یہ सिंगम को कि जैकानचिकरे कोन है तो आप जाते हो उसके बॉस के पास जिसको कहते है ऑपील अपील टू हायर अथॉरटी तो आपको तो पता है शनी पाजी नहीं कहा था तारीक कालँ इतना अरडी busy है वहाँ पे murder के charge rape के issue चल रहे है, आपको लगता है income tax का इतना छोटा matter वहाँ पे discuss होना चाहिए? नहीं. तो high court का pressure कम करने के लिए एक authority बनाई गई ITAT, जिसको बूले जाता है income tax appellate tribunal, क्या बूले जाता है? income tax appellate tribunal, यहाँ यह matter discuss होता है. और जो यहाँ से case बनता है, जैसे supreme court ने अगर कोई law बना दिया, तो आपको नहीं लगता हो देश का कानून बन जाता है? तो ज़रूरी नहीं है, सिर्फ lawmaker law बनाए है. देहान सा समझना, how law works. एक lawmaker को लगता है कि हाँ current situation के हिसाब से law बनाना चाहिए, वो law बनाते हैं. दूसरा, law बन तो गया, लेकिन कई बार problem समझ में आती है, implement करने पे. कई बार problem समझ में आती ही, क्या करने पे बिटा, implement करने पे. वहाँ आता है law implementer और वो suggest करता है, sir, अगले साल एक काम करो या amendment कर दो. फिर कई बार dispute होता है, तो department को समझ में आता है, यह dispute है, इसको आज ही clear कर दो, नहीं तो आगे चलके और आएगा. तब जाकर के हर साल क्या आता है, amendment. समझ मारी बाद? चलिए. So how law works? This is how law works. आपका law जो बनता है, जो amend होता है, वो इस process के थ्रू होता है. जो एक ने due process है. तब जाकर के हर साल amendment आता है. समझ मारी बाद? क्योंकि इतनी चीज़े मिलती है पूरे भारत भर में, तब जाके एक के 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 कमेंडमेंट में इसके साथ में जूरता जा and how law works, act work कैसे करता है, clear? अब हम दूसरे वर्ड में जा रहे हैं, the next word is tax, taxes, अब हम इस वर्ड पर discussion करेंगे, जब आल जस्त discussion, taxes, मैं क्या कह रहा हूँ? आपने देखो धरती पर एक वर्ड सुना है tax, और आपने धरती पर एक वर्ड सुना है duties, मैं तो कहता हूँ, दोनों भी same ही है, बुलो हाँ, is taxes and duties one and the same, is taxes and duties one and the same, if not, kindly give me your suggestion, दोनों में difference किया है, custom duty, excise duty, but income tax, अब है अगर दो अलग-अलग word है तो meaning तो कुछ होगा, आपको तो पता है, मैं average बच्चा हूँ, मेरको तो बहुत बहुत दीप में जाना है, क्या difference है तोनों में, हाँ जी, tax सब लोग पे करते है, duty को specific people पे करते है, ठीक है, और, और कोई, बरी जवा में, इदर, हाँ, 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 जी, duty सिफ services पे लगती है, तो फिर goods and services tax क्यों होना चाहिए, goods and service duties होना चाहिए, न, bro, बात सही है कि नहीं है, point है कि नहीं, point है कि नहीं, point to my lord, सुनो न, हाँ, मैं तो बुलता हूं दोनों से ही, मैं बुलो हाँ, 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 तो फिर exercise duty, वो तो manufacturing पे है, वो तो जो इंडिया में भी बनता है, उस पे भी है, मतलब कुछ और भी है, मज़ा आएगा ना समझ के, the taxes is on goods as well as services, the duty is just on goods, तो जहां subject matter सिर्फ goods है, वहां देश का कानून वर्ड यूज करता है, duties, और जहां subject matter goods के अलावा other elements भी है, जैसे अगर services हो गया, अब इसमें goods कहीं involved ही नहीं है, तो सरकार यहां पे word यूज करती है, taxes, tax is a more wider word than duty, tax is a more wider word than duty, so tax duties is on goods, जहां subject matter सिर्फ goods है, it is narrow concept, यह बहुत limited चीज पर लगता है, taxes is on goods and services, it is broader, तो अगर subject matter किसी चीज में सिर्फ goods नहीं रहेगा, तो वहां पे सरकार word use करेगी, taxes, yes, this is also collected by central government, this is also collected by central government, and both are part of revenue of government, तो government इसमें कोई बहुत जादा difference नहीं करती है, कि यह duties से आ रहा है यह taxes से आ रहा है, दोनों उनके लिए same ही है, बस सरकार words use करते हैं बड़ी careful हो जाती है, अगर किसी चीज का subject matter is if goods है, तो वहां पे वह word use करते हैं duties, और अगर subject matter goods के अलावा extra things भी है, तो फिर वह word use करते हैं taxes, and इसलिए आप देखेंगे maximum जगह पे जो word है, वह taxes है rather than duties, अब duty के नाम पे सिर्फ एक चीज बची है that is custom duty, क्योंकि exercise जो था वह GST में merge हो गया, तो duties के नाम पे अब सिर्फ एक चीज बचीज बती है and that is custom duty, वह भी goods import and goods export पे है, समझमारी यह बात? अचा में क्या बोड़ा हूँ? ठीक है सर, taxes and duties, यह तो clear हो गया सर, सर मुझे एक बात बताईए, यह भी तो बताईए, types of taxes कौन से हैं? Taxes के types कौन से हैं? आपको तो बताए सर, मैं तो average बच्च हूँ, मैंको पहले यह बताना पड़ेगा, types of taxes कौन से हैं? पीटा धरती पे दो तरेके के taxes हैं, एक है प्रत्यक्षकर और एक है अप्रत्यक्षकर, बोलो कौन कौन से? Direct tax और? Indirect tax. ओ, मुझे कुछ याद आर आए, ब्रो, direct tax को कौन सी body handle करती है? और indirect tax को CBIC, Central Board of Indirect Taxes and Customs. Direct tax, indirect tax. अच्छा, सर, direct tax handled by CBDT. याद है, permanent body, सरकार आएगी, जाएगी, CBDT वहीं रहेगा. ठीक है, permanent body के हाथ में दे दिया. अब सवाल उढ़ा, कि सर, direct taxes जो है, और indirect taxes जो है, इनमें फरक क्या है? कोई फरक बताईए? ठीक है? Let us understand, लिखना मत यह पाट, जो मैं अभी लिखा रहा हूँ. Suppose, मैंने एक goods लाए, let's say, पतंग. पतंग लाई मैंने 4 रुपे की, कितने की लाई? 4 रुपे की, उस पर branding करी, labeling करी, labeling करी, सब करा. और मैंने इसको sell किया, let's say, 10 रुपे में. बरवर? बरवर? Suppose this particular item is also subject to GST. This also subject to GST. यह GST पे भी cover हो रहा है. So, let's say, 10 का 18 percent, इसके उपर GST लगा, 1.8. बरवर? अब आपका total bill कित्ते का हुआ? 11.8 Rupees. ठीक है? Understand करीएगा. GST is called as an indirect tax. Indirect tax is collected from another person and paid to government. GST is collected from another person and paid to government. मतलब क्या? जैसे अगर आपने अभी देखा होगा आपने class की fees भरी. Class का एक amount था और उसके उपर क्या लगाया गया था? GST. अब यह जो GST हमने आपसे collect किया, यह हम हमारे जिब में डाल सकते हैं क्या? नहीं. यह बस हम आपसे collect करके किसको दे रहा है? सरकार को. Yes, it will be handled by Yashuan Sir. आपसे collect करके किसको दे रहा है? सरकार को. So, we are just means to government to collect the tax. समझ मारी बात? तो जो business owner होता है, यह सिब दूसरों से collect कर रहा, collect करके किसको दे रहा है? सरकार को. सर. आपने collect किया, पे नहीं किया तो? हमको आप पर भरोसा नहीं है, हम हमारा दे देंगे. सरकार को तुम पर भरोसा था, इसलिए तो हमको दिये है, responsibility. अब तुम पर भरोसा था, तो हमको responsibility क्यो देते? given a chance, मैं आपको बताता हूँ, बच्चा आता है admission के लिए, बच्चा बोलता है, सर सुनो न, आप cash में payment लेलो, GST हटा दो न, मेंको नहीं पे करना, हम बोलते है यह option है नहीं, तेरे एक को ऐसा करूँगा, मेरे उपर अगर raid पड़ गई गलती से, तो मेरी तो assessment लग जाएग है न, right, so, अब, technically, यह जो पैसा है, इसको हम कहते है, IDT, indirect taxes, collected from another person and paid to government, अब आप मुझे बताएए, मेरे income का जो tax है, पहने, आप मुझे यह बता सकते है, मेरी income कितनी है, इस 10 rupees my income, 4 rupees my income, 6 rupees my income, none of the above, 6 rupees is my income, यह जो 6 rupees है, इस पे आप क्या देते हो, income tax, so, income tax is a personal tax, खुद की income पे देना होता है, indirect taxes collected from another person and paid to government, समझ मारी वाद, right, तो सर, सरकार को क्या 6 plus 1.8, 7.8 rupees मिले, कुछ भी, यह 1.8 तो सरकार को confirm मिला, लेकिन यह 6 rupees मेरी income है, इस income पे एक percentage आएगा, उसको हम कहेंगे, income tax, समझ मारी वाद, so, वापस से बताएए, what is the basic difference between DT and IDT, indirect tax is collected from another person and paid to government, direct taxes is paid on personal income, are you hitting it, तो क्या मैं ऐसा भी कह सकता हू, direct tax is a personal tax, whereas indirect tax is a impersonal tax, अगरी करोगे इस बात को, तो यह बड़ी हो कि MCQ बन रही हा, आओ, जल्दी बनाओ, Direct tax is a personal tax, indirect tax is a impersonal tax, यह पहला पोंट, , point number 2 , paid by person directly, collected from another person and paid to government, it is collected from another person and paid to government. हम, it is progressive in nature, ये confirm बढ़ा हो के MCQ वनेगा, लिख के रख लो, इतनी इंगलिष तो तुमको आती होगी, प्रोग्रेसिव क्या है, तो मैं आजूम करता हूँ, तीसरा पॉट्ट तुमें समझ गया, बुलो हाँ, बरवर ना, इतनी इंगलिष तो तुम सबको आता ही होगा, प्रोग्रेसिव क्या है, रिग्रेसिव क्या है, तो मैं ये समझता हूँ, तुमको आगया, चलो बढ़ते हैं आगये, बरवर ना, तुमको अगर 399 माक्स भी आये ना, फाउंडेशन में, तो DT की क्लास में तुम हो आवरेज, तुमको आये हैं 200, और इसी assumption से पढ़ने का, चलो, लेटा स्टाट, पूछने का मेरे से, सर क्या है इसका मेनिंग, उचो ना, क्या है, प्यार से पूछो, हाँ, क्या है, प्रोग्रेसिव का मतलब होता है, हायर दे इंकम, हायर दे टैक्स, जैसे जैसे इंकम बढ़ेगी, वैसे वैसे टैक्स ब की की इंकम पांच करोड रुपय है, और मेरी सिर्फ पांच लाग रुपय है, who will pay tax higher, the girl will pay tax higher, yes, that is called as progressive basis, जिसकी इंकम जादा, he or she needs to pay higher, yes or no, so higher the income, higher the tax is called as progressive basis, to understand कीजे, दो वेक्ति है, एक वेक्ति है, जो कमा ही नही रहा है, और एक वेक्ति है, जो कमा ही नही रहा है, और the one who is earning, yes or no, yes, it is called as progressive taxation, and as the income increase, the tax will increase, and it is but obvious, yes or no, मान लिजे, ये बच्ची, ये बच्ची, CA बन गई, पहला पैकेज 9 लाग रुपय, आप सबको पता हो नही पता हो, आपको पैकेज ही पहला 9 लाग का मिलता है, 9 लाग के निचे अगर कोई आता है, इंस्टिटुट उसको भी नहीं करता, if you don't know, sir, 5 लाग गई जामाने, चिलर के लिए नहीं मने हो तुम लोग, 5 लाग को चिलर, जो बोल रहा हो सुन लो, experience के साथ बोल रहा हो, attempt लगा के, ठीक है, अब इस बच्ची को मिले 9 लाग रुपीज, पहली पहली बार, you know, सारे तीन साल की भुक्मरी गर बीबी के बाद, दिन, रात, संडे, मंडे, बर्थडे गवाने के बाद, इसको 9 लाग रुपे मिले, ठीक है, तो ये 9 लाग लेके जाही रही थी, इतने में एव आया, कौन आया, एव, एव आकर कि मतलता, ओ मैडम, शृ, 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 लाओ, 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 ल ऐसा क्या कर रहा, भया, एसा क्या कर रहा, भया, इतने मतलता, संबकला को ₹ इसा, वर्च वर्च researchers अपका एक बार ह्या कई बार ह्या, देना तो आपको पडेगा, पह भया मने तो आपकी टेली कॉस्तमर हो ना भया अरे पहली बार रेजिस्ट्रेशन कराया दिदी आपने दें माम देना तो पड़ेगा मुझसे क्यों? उदर अम्बानी जी इतना कमारे उंसे लो न दतन बीर कपूस इतना कमारे उंसे लो न विजू सा कमारे उंसे लो न उनको भी छोड़ा नहीं हमने पर आपको भी देना पड़ेगा understand पर एक बात समान जाए ही है अम्बानी जी जो कमारे है और ये जो कमारी है is there a difference? so who will be paying higher tax? that is called as progressive now when I come to regressive, what do you mean by regressive? regressive का मतलब होता है irrespective of income or class or category you have, you have to bear the same tax तो अगर आप देखेंगे अगर ये बहुत rich family से आ रहा है और ये उत्ते rich family से नहीं भी आ रहा है तो दूनों का GST rate सेम है समझ महीं बात तो GST, that is regressive taxation कभी भी difference create नहीं करता आपके income के basis पे it is common to all so regressive का मतलब क्या होता है regressive का मतलब होता है common to all आप एक goods लो तो भी उतना ही tax लगेगा, 50 goods लो तो भी उत्ता ही tax लगेगा समझ महारी ये बात ये differ नहीं होगा, कि भी आपने एक ball लिया cricket खेलने के लिए आपने एक ball लिया और आपने दो ball लिये तो इसमें difference नहीं होगा, it will remain same higher the income higher the tax देखो तुम लोग में को बिगाड रहे हों, हाँ बाद में तुम ही में को बोलोगे कि आपने हमें बिगाडा है higher the income, higher the tax so DT progressive basis पे होता है IDT regressive basis पे होता है clear है, बहुत clearly understand हुगा दोनों के भीच का difference अच्छा, एक मिनिट सुनो, direct tax के examples बताओ sir all deep में जाओ, direct tax के examples बताओ, क्या आपको पताए direct tax के example पहला है income tax जिसको हम direct tax भी कहते हैं, ये तो हमको पढ़ नहीं है क्या आपको पताए, एक wealth tax भी था wealth tax था, अब क्या हो चुका है abolish अब क्या हो चुका है, abolish ये wealth tax क्या था, बड़ा अजीब हो गरीब tax था sir, भारत के अंदर में पुचो कैसे ये भाई, नाम कहा रहा है निले, निले पहले income कमाए तो इसको income tax देना होता था wealth tax क्या था, एक छोट में समझाना हो आपको, इसको income tax दिना होता था, फिर इस wealth से इसने क्या कर दिया, building बना दिया, गाड़ी ले ली, yacht ले लिया, yes, जमीन खरीद ली, अब इसके पास wealth आ गई, अगर ये wealth 20 लाग के उपर की थी, तो इसको wealth tax भी देना था, या आपनी बोलता था, ये क्या justice है है, income tax तो भरा ना, उसी income से wealth बनाई, सरकार, wealth है ना, you have two houses, लोगों के पास एक नहीं है, दो tax, अरे, अरे, मेरी क्या गलती है उसमें, सब का साथ, सब का भी का साथ, तो ये technically double taxation था, 2017 में, अरुन जेटली सर ने इसको abolish कर दिया, बोले यार, ये गलत है, आदमी कमाता है इसलिए कि वो wealth बनाए, और wealth बना रहा है तो तुमने उस पर भी tax लगा दिया, क्या आप जानते हैं, income tax में, मरने पर भी tax था, don't tell me you don't know, मरने वाले को तो छोड़ दो, हाँ, एक duty था, आप अपने दादा जी से पूछेंगे ना, तो उनको ये याद रहेगा, इसको कहा जाता था estate duty, estate duty, आप अपने दादा जी से पूछेंगे, उनको ये जरूर याद रहेगा, ये भी abolish किया, तो as of now, duty के अंदर में सिर्फ income tax ही है, जो वर्क कर रहा है, अब ये estate duty क्या था, इसके बारे में भी तुम जानना तो चाहो गई, बोलो हाँ, क्योंकि अपना motor clear है, पॉड़ो, तो हद कर दो जाओ, तो एकदम deep में जाओ, कि भाई, कुछी से पूछने का पाचो पांट बताएं, तो मरने पर tax क्या था, जरा समझी है, अब ये निले न, अब ये निले ने income कमाई, पहले वो income tax देता था, फिर इसने wealth बनाई, कि भाई, मेरे बच्चों के लिए, मेरे जो 15-20 बच्चे रहेंगे उनके लिए, वो इस पर wealth tax देता था, बरे-बरे, अब suppose निले बोला, में को स्वर्ग में जाना है, वो निकल गया, अब inheritance में property इसके बच्चे के पास जाती थी, उदे के पास निले का बच्चा उदे, अब inheritance में ये property कि इसके पास जाती थी, उदे, उदे विचा रहा है, अपने डैड को याद करके इधर रो रहा है, income tax department वाले आते थे, उदे आमें पता है, निले बहुत अच्छा आमी था, but you need to pay tax. किस बात का? अब किस बात का tax? देखो, inheritance में जो तुम्हे property मिली है, ये तो तुम्हे unnatural gain हुआ ना, estate मिली, estate पे duty. अरे, मेर बाप ने बरा न, जीते जी, income tax बरा, wealth tax बता, मेरी का गलती हुआ, मेरे को देखी गया, गलती तेरी नहीं है, तु अपने आपको गलती मत समझ, आरे, मेरा वैसा मनेगा भी नहीं है, पर estate तो तेरको मिली ना, बेटा, you are subject to tax, मतलब अदमी मरता था, अपनी estate किसी को देखे जाता था उस पर estate duty लगा देते थे, इसको भी cancel किया गया, I hope आप दोनों समझे, wealth tax और estate duty क्यों cancel हुआ, rather than just समझो कि cancel हुआ, समझ में आई वात, because it was a draconian tax, same चीज के उपर आप multiple time अलग लग लग नाम से लगा रहे हो, नाम बदलने से काम थोड़ीन बदलता है, सारे थे, अब दो ही है, GST and custom, ये श्वन सर बता देंगे आपको, आगे चलके, so as of now, we are dealing only in income tax when it comes to direct taxes, which is handled by who, handled by who, CBDT, clear है मालिक, so चलो, क्या मेरे बच्चे को clear है दोनों के example, हाँ, तो हम कौन से वर्ड में थे, tax, tax, tax में पहली चीज पढ़ी, tax और duty नाम के वर्ड के बीच में फरक्स किया है, दूसरी चीज पढ़ी, direct tax और indirect tax क्या होता है, अब तीसरी चीज, तीसरी चीज, sir, component of tax, sir, क्या tax में सिफ tax collect होता है, well, the answer is no, tax में सिर्फ tax collect नहीं होता, क्या tax में सिर्फ tax collect होता है, well, the answer is no, tax में सिर्फ tax collect नहीं होता, tax में पेटा तीन चीज होती है, ध्यान से समझना, आज बहुत अच्छे से समझा रहा हूँ, tax calculation में काम आएगा everyone, एक होता है tax, दूसरा होता है surcharge, और तीसरा होता है CESS, spelling है C-E-S-S, है न, कुछ अलग मत बुलना चालू कर देना, habit case आपसे, tax में तीन चीजी होती है, tax में हम सिर्फ tax नहीं लेते, tax में तीन चीजी होती है, tax, surcharge and, CESS, tax, ठीक है, so आओ, understand, यह तो हम पहले देख रहे है, direct tax और indirect tax, this is a obligation to be made to government, yes or no, tax is a obligation to be made to, given to government, obligation to pay to government, this is tax, अच्या, जो tax लगता है, आपके इसाब से पूरी income tax में चल जाती है, या percentage of income is subject to tax, percentage of income is subject to tax, अब यह हम इस पर discussion नहीं कर रहे है, कौन सी income taxable है, कौन सी नहीं, सब आएगा, मैं little slow हूँ, पर deep तक के जाता हूँ, सब्जेक्ट सिखाने में, ठीक है, प्लीज मत बिगड़ो, मेरी बात सुनो, और जित्ते बच्चे ओनलाइन बैठे हैं, यह छोटे छोटे वीडियो क्लिप निकालके, प्लीज यूट्यूब पर डालना, बंद करो, मैं, मैं, haver Bayral कॉ दिघ अनी थि में, और नीच फूराीयर्जूर Cant , पिछले बार ऐसा हुआ था, मिरेयो नाम परशियन बैच था, तो पिछले बार घुए था चुकला हे अमनी नां पर्शियन परश्य श्थी था, तो पिछले बार ऐसा उसा हुआ था, इदर तुमको सबको मज़ा आता, उदर से मेरे को फोन आता, कि भै लेक्चर में ये सब बोलना पड़ता है क्या, अब उनको कौन समझा है, समझता ही है ये बच्चों को, अब बच्चा दिन, जीस बारे में दिन रात सोच रहा है, sorry, रात दिन सोच रहा है, obligation to pay government, it is a percentage of income which is subject to tax, अब मैं आता हूँ दूसरी चीज़ समझानेगे, अच्छा, आपको अगर या दो, चलो interlinking करते है, is tax divided between centre and state, divided in centre and state, and it is kept in CFI, ब्रैकेट में लिखो, CFI is Consolidated Fund of India, CFI is Consolidated Fund of India, सरी, Consolidated Fund of India क्या होता है, जैसे हम कोई bank account बनाते हैं, भारत सरकार जितना भी taxes और duties collect करती है, इसको RBI के पास ए Consolidated Fund of India में रखती है, RBI के supervision में Consolidated Fund of India में रखती है, तो भारत सरकार जितना भी revenue collect कर रही है, in the name of duties, taxes, etc. यह सब एक जगह जाता है, The Consolidated, जितने जगह से आ रहा है, Fund of who, Prime Minister, India, to be utilized for India, समझ में आ रही ही बात, So, Center और State के बीच में divide किया जाता है, और इसे रखा कहां जाता है, तो जैसे सरकार ने collect किया, इसको CFI में डाल दिया, CFI के बाद, President decide करता है, इसको distribute किसको कित्ता करना है, समझ में आई बात, So, Consolidated Fund is nothing but an account, which is maintained under the supervision of RBI, clear है? अब आते हम दूसरे concept के उपर surcharge, अगर यह surcharge क्या है, और इसके पीचे की एक जबरदस history भी बताता हूँ, जो बड़ी काम की है, Surcharge का मतलब होता है, additional levy, surcharge का मतलब क्या होता है, बुल बड़ा, additional levy, अब यह additional levy का मतलब क्या है, additional levy का मतलब यह है, कि जो लोग extra कमा रहे हैं, उनसे थोड़ा सा extra collect किया जाता है, in the name of surcharge, in the name of surcharge, कि भीया, additional levy, तुमने अगर एक limit के उपर कमाया, तुमने अगर एक limit के उपर कमाया, तो तुमको थोड़ा extra देना पड़ेगा, because you are earning high, है, yes, तो जो HNIs होते हैं, जो जादा कमा रहे हैं, यह surcharge पे करते हैं, अभी जैसे कि अब समझ लीजे, Abhishek Sir, ठीक है, अभी एक share था, last time ही, he earned 90 lakh rupees in that share, अभी था 5 star girl के share था, he legit earned 90 lakhs, अभी इसमें 90 lakh rupees उसने कमाया, एक आम आदमी मेरे जैसा कमा सकता है क्या? No, ठीक है, तो आम आदमी अपन लोगों की जैसे कमा सकता है क्या? नहीं, अभी उनने कमाया, 90 lakh जो उनने कमाया, सरकार कहती है, अगर कोई 50 lakh से उपर कमा रहा है, एक करोड से उपर कमा रहा है, मैं income की बात कर रहा हूँ, receipt की नहीं, मैं 10 रुपे की बात नहीं कर रहा है, 6 रुपे वाली बात कर रहा हूँ, कि अगर कोई income जादा कमा रहा है, after all its expenses, तो उसको थोड़ा से एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि हमारे मोदी जी ने कहा था, मैं अमीरों से लूँगा और गरीबों को दूँगा, तो अमीर उस ताइम समझ नहीं पाए कि मोदी जी कह क्या रहे है, अमीर उस ताइम समझ नहीं पाए, मोदी जी कह क्या रहे है, उनने कहा था, भाई और बेनो, मैं अमीरों से लूँगा, गरीबों को दूँगा, अब लोग समझ नहीं पाए उस ताइम मोदी जी क्या क्या रहे है, बाद में जब income tax पढ़ा, उनको समझ में है कि उनके सर चार्ज हो गया है, उनका क्या हो गया है, सर चार्ज हो गया है, मतलब, tax तो देना ही देना है, tax के अलावा एक और additional percentage देना है, this is called as surcharge, yes, अब बताता हूँ मैं आपको क्या game किया, मैं आपको समझाता हूँ, थोड़ा सा history समझ ये, डिटी में समझ नहीं पड़ता है, 2014, अपकी बार, 2014 में मोधी जी ने slogan लगा दिया, कि भाईया, मैं अमीरियों से लूँगा, गरीबों को दूँगा, लोगों को समझ नहीं है क्या किया, फिर income tax में उन्होंने क्या किया, slab rate सेम रखे, tax rate सेम रखे, और सिर्फ सरचार्ज को बढ़ा दिया, क्या गेम खेला ज़रा देखना, income tax के rate सेम रखे, और सरचार्ज को बढ़ा दिया, अब पूछो मोधी जी ने ऐसा किया, क्यूँ, क्योंकि tax जो होता है ना बिटा, वो center और state में divide होता है, सरचार्ज सिर्फ center के पास रहता है, तो आज जो आप इतनी scheme देख रहे हो, जिसमें बाक काईदा सिर्फ मोधी जी प्रमोट हो रहे है, this is only because यह पैसा किसी state के पास है ही नहीं, इतना fantastic दिमाग लगाया, बुला पैसा सिर्फ center के पास रहेगा, किसी state का दखलनाजी नहीं चाहिए, तब जाकर के clean ganga project, स्वच्छ भारत अभियान, and etc. etc. के लिए पैसा बना, समझ मैं ही बात, so fantastic brain, उन्होंने यह किया ही नहीं, कि भईया मैं state में divide करूँगा नहीं, तो हर state आकर के क्या करेगा, पैसा मांगेंगा और मुफ्त की रेवड़ी बातेगा, चाहिए यह नहीं, पैसा center के पास रहेगा, हमारे दिमाग में कुछ scheme है, हम scheme चलाएंगे, तो आज जो आप इतनी scheme देख रहे हो, यह अलग-अलग जगा फिर इतने अलग-अलग जगा इंफास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बिल्ड हो रहे हैं, यह सब कहां से आ रहा है, सर्चार्ज, are you getting the point, so what is सर्चार्ज, सर्चार्ज is an additional levy, it is collected if income exceed a limit, तो आपकी income अगर एक limit के ऊपर चल जा है, तो हमको सर्चार्ज देना पड़ता है, it is only kept by union, it is only kept by union, and it is a part of CFI, पैसा यह भी CFI में जातेगा, पैसा यह भी कहां जाएगा, CFI में जाएगा, पर जितना सर्चार्ज के नाम से collect हो रहा है, उतना सर्कार के पास ही रहेगा, वो divide नहीं हो सकता, सर्चार्ज लागने का पावर कहां से आया, article number 270, article number 270 to the Indian Constitution भारत सरकार को यह पावर देता है, कि tax के उपर आप क्या लगाओ, सर्चार्ज, आप पुचोगे, नए सर, हमको भरोसा नहीं है, आप बताओ, कहां लिखा है, वा साब लो, तुम्हारे लिए कुछ भी, article number 271, मैंने यह 270 लिखा है, article number 271, चलो देखिए, क्या लिखा है मैंने साथ पढ़ी है, पार्लेमेंट में, at any time, increase any duties or taxes, by way of a, सर्चार्ज, for the purpose of, union, समझमारी वाद, तो यह जो पैसा ही है, सिर्फ और सिर्फ कौन रखता है, union, yes, and proceeds shall form part of consolidated fund of India, तो इससे जो पैसा आएगा, वो consolidated fund of India का ही part है, सर पर फिर वो bifurcate कैसे करते होंगे, कि कितना tax का है, कितना सर्चाज, दोनों अलग-अलग column में भरते हो, जिससे वो automatically system bifurcate करता है, यह समझमारी है सभी को, हायन न, साहब, बहुत बढ़िया, शालो, so, come on, revise मितनी, सबसे पहले क्या था बटा, obligation to pay, it is a percentage of income, it is divided between center and state, रखा कहा जाता है, CA5, फिर आता है, सर्चाज, सर्चाज is an additional levy, extra लगाने का पावर, पावर कहां से आया, article number, 271, से आपको यह पावर आया, रखता कौन है, सिर्फ, union, लेकिन लगेगा तभी, जब income एक limit से उपर जाती है, आपके मन में अभी बहुत सवाल आएंगे, कि सर, income किस limit के उपर गई तो सचाज लगता है, मैंने आपसे क्या कहा, रूप जाओ, सबर करो, पहले base clear करो, फिर आगे का सब सम्झाओंगा, कि कब लगता है, क्या लगता है, इसके ओपर more than 20 problems solve करोगे तो, तो hold it, फिर तीसरा आता है, CES, जिसको आज बूला जाता है, today, called as, HEC, that is, health and education CES, आज इस CES को, income tax में बूला जाता है, health and education CES, whatever, इसको क्या बूला जाता है, health and education CES, HEC short form, हम पूरे income tax में इसका short form ही उस करेंगे, HEC which is also allowed, ठीक है, HEC, अब यह CES क्या होता है, CES is also an additional levy, लेकिन यह सिफ specific purpose के लिए पूरा किया जाता है, मतलब, सरकार ने क्या किया है, एक emergency reserve नाम की चीज बनाई है, जिसको यह लोग CES कहते है, wherein इसमें जितना पैसा collect होगा, वो सिर्फ और सिर्फ specific purpose के लिए यूज होगा, वो सिर्फ और सिर्फ specific purpose के लिए यूज होगा, 2015 में जब पहली बार, मोदी जी आये 14-15 के अंदर में, इन्होंने बोला कि यह हमारी सारकार की दो priority है, पहली priority है स्वास्त, और दूसरा priority है education, तो इसलिए इसको collect किया गया health and education says, मैं आज आपको बताओं यह पैसा कहां यह जो रहा है, आपने concept सुना होगा, सर्वसिक्षा अभियान, midday meal scheme, जिसके अंदर में, underprivileged बच्चों को क्या किया जाता है, education और meals provide किया जाते है, इसका पैसा कहां से आ रहा है, HEC, दूसरी बात, आपने COVID के दौरान, टोचन लगाए दो, बहुत सारे लोगों को paid vaccination मिला, illegally, but maximum लोगों को जो यह vaccination था, यह free था, लेकिन यह vaccination खरीदा तो है न हम लोगों ने, किस से, Serum Institute से, जैसो नो पुना वाला ग्रूप, सरकार ने पुना वाला ग्रूप को पैसे तो दियोंगे, पैसे आये कहां से, इतने लोगों को vaccine लगाने के लिए, CES, इतने सालों से, Health and Education के उपर क्या किया जा रहा है, खर्चा किया जा रहा है, उसको collect किया जाता है in the form of CES, लेकिन क्या आप जानते हैं, यह CES का पैसा, can be used, only for, specific purpose, देख, tax का पैसा तू infrastructure में लगा दे, कोई तकलिफ नहीं है, CES से आने वाला पैसा, सिर्फ Health and Education में ही लगा पाएगी सरकार, सिर्फ Health and Education के लिए ही use हो पाएगा, it is collected, as a percentage of tax, tax का एक percentage CES होता है, है, tax का एक percentage क्या होता है बिटा, says, and it is also the part of CFI, यह भी consolidated fund of India का part है, यह भी consolidated fund of India का part है, is that done, चलो, revise, sir हम कहा है, हम दूसरे word पे है, tax, मैं सिर्फ tax word को खोले जा रहा हूं, कि भाई, tax और duty के बीच में फरक क्या है, tax के टाइप कित्ते होते है, क्या tax में सिर्फ tax होता है, या tax के अलावा भी और कुछ collect होता है, तो tax में किती चीज क्लेक्ट होती बिटा, तीन, बोलो कॉन सी, tax, surcharge, says, यह तीनों को मिला के बोला जाता है, tax, समझमारी बात, तो income tax में सिर्फ tax नहीं है, bro, tax, surcharge, says, पर surcharge हर case में applicable होने वाला, पर says हर case में applicable होगा, मतलब, surcharge तभी लगता है, when the income exceed a prescribed limit, says, लगेगा ही लगेगा, हर case में, so if there is one rupee as tax, there will also be HEC, समझमारी बात, there will also be HEC, तो अगर आपको tax calculation करने बोला, तो क्या मेरा बच्चा सिर्फ tax निकालेगा, यह applicable surcharge if any, and HEC भी निकालेगा, both, yes or no, surcharge तभी when income exceeds the prescribed limit, HEC तो लगाना ही लगाना है, clear है मालिक, कहां है हम, दूसरे वर्ड पर, sir आपको एक बार पता है, foundation में न, इतने में unit खतम होता था, एक keyword को खोदे जा रहे हो, चलो, हां तो खतम हो गया न, कि और भी कोई concept बचाए आपके हिसाब से, आइए sir, देखते हैं, आपके notes में देखिए, सबसे पहले tax and duty दिख रहा है, have we done this, yes, फिर sir, charge and says दिख रहा है, have we done this, फिर direct and indirect tax दिख रहा है, have we done this, शांदार आओ बटे, अब हमने दूसरा वर्ड कतम किया, tax, तो पहला वर्ड पढ़ा हमने act, act के बाद पढ़ा tax, अब मैं तीसरा वर्ड पढ़ाने जा रहा हूं आप सबको, 1961, रुको जद, कितने मार कहा है, जब तक तोडेंगे ने छोडेंगे ने, सर एक बात बताओ, सर एक बात बताओ, मतलब 90, यह बच्पन से चल रहा है, सर हमार साथ, foundation से चल रहा है, उटा करके 1872 का लग पढ़ा दिया, 1932 का लग पढ़ा दिया, अपै जब हम धर्थी पे थे नहीं तब के लग क्यू पढ़ा रहे हो, I guess आप सब 2000 के बाद वाली काटेगरी में है, yes or no, right, the beautiful years, the golden eras, ठीक है, हम 90s वाले, हमारा अलग रुबाब है थोड़ा, हमने सधी बदलते देखा है, सर तो, मतलब दो साल पुरानी में शटनी बेंता, दो साल पुरानी में गाडी नी चलाता, दो साल पुरानी 1961 का law 2023 में पढ़ा रहे हो, क्या logic है, law नी बदलता बेटा, law में सिर्फ amendment आते है, technically income tax हर साल अपने आपको पूरा upgrade कर देता है, और इसके अंदर में क्या आते है, amendments, इसके अंदर में क्या आते है, amendments, amendments कहां से आते है, budget, हर साल क्या आता है बेटा, budget, तो आईए, अब 1961 का law, हम अभी पढ़ रहे है, उसके पीछे का logic क्या है, बोलो बेटा, budget, आईए अब आपको समझाते है, budget क्या होता है, जिन्नेगी में पहली बार समझो, क्यू फरवरी में, हर CA, professionals, आपके डाड, TV को stick होते हैं, budget, जी, tax के साथ ही collect होता है, along with the tax, मतलब जो आप tax calculate करते हो, उसी के साथ अब says भी pay करते हो, next is budget, हाँ जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, what is budget, foundation में तुमने पढ़ा है, what is budget, is budget an estimate, about future outflow, or is budget is an estimate about future inflow and future outflow, yes or no, right, अच्छा, अब हम कौन से बजट की बात करें, क्या हम जो normal budget बनता है, उसकी बात कर रहे हैं, या हम बात कर रहे हैs finance budget की या हम बात कर रहें finance budget की finance budget की बात कर रहे हैं, अजित हर साल आता है, बजट के दो टाइप होते हैं, there are two types, एक होता है, final budget, दूसरा होता है, interim budget, बात समझ ना, सर बजट कब आता है, budget आता है बिटा, every year on 1st Feb, हर साल 1st Feb को आपका budget आता है, it is presented by, बुलो, finance minister, it is presented by, finance minister, sir budget कौन से act के हिसाब से बनता है, anyone, budget कौन से act के हिसाब से बनता है, anyone, हाँ हाँ, बुलो, बुलो, अरे गलत रहेगा चलेगा यार कोई तकलीफ निया, बुलो तो सरी, FRBM Act, income tax act, sir the budget is prepared as per FRBM Act, Fiscal Responsibility and Budget Management Act, बहुत सारे बच्चों को लगता है, finance act से बनता है, गलत है, the budget is prepared as per, it is prepared as per FRBM Act, FRBM, Fiscal Responsibility and Budget Management Act 2003, latest updated. So, budget is prepared as per Fiscal Responsibility and Budget Management Act Yes, तुचलो, जल्दी से बताओ, budget कौन से साल में आता है? हर साल आता है, कितने तारीक को आता है? 1st Feb को ही आएगा, sir ये date change नहीं होती है, नहीं होती, 1st Feb को ही budget आता है, कौन प्रेजेंट करता है? Finance Minister, prepare कौन से act के हिसाब से होता है? FRBM, FRBM का full-form क्या है? Fiscal Responsibility and Budget Management Act क्या आप जानते हैं, CA final के बाद, Tech Mahindra ने इसको अपने interview question में दो बार पूछा है, budget is prepared as per which act? Tom Tom ने एक बार पूछा है, budget is prepared as per which act? समझमानी बाद, interview question नहीं है, अच्छा, budget दो प्रकार के बनते बटा, एक है final budget, दूसरा है interim budget, budget किते प्रकार के है? दो, एक है final budget, दूसरा कौन सा है? interim budget, अब interim budget कब आता है? interim budget आता है, in the year of election, in the year of election, election के साल आपको interim budget देखने को मिलता है, so technically, in the year of election, there are two budget, budget, एक budget आता है, first budget आता है, interim budget, ये जो interim budget होता है, ये February में ही आजाता है, पर अगर आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे, ये जो interim budget होता है, ये first February को ही आजाता है, ठीक है? थोड़ा और zoom करूँ, इत्ता ठीक है बिटा, सभी को दिख रहा है? ओके, so जो interim budget है, budget के साल में दो, अभी जैसे मैं आपको बताऊ, I guess अगले साल election है, तो 2024 में आपको देखना, दो budget देखने को मलेंगे, एक होगा जो फरवरी में ही आ जाएगा, clear है? तो जो existing government है, NDA government, right, मोधी सरकार, यह अपने कर्तव्य के हिसाब से, एक फरवरी को budget लेके आ जाएगी, पर इस budget को कहा जाएगा, interim budget, फिर आपको अगर पता हो, तो मार्च से election चालू होते हैं, जो June एंड तक खतम होते हैं, हर state में, अब फिर जो भी नई सरकार बनेगी, for example, या तो existing government repeat होगी, या तो new government आएगी, as the case में भी, तो जो भी नई सरकार बनेगी, वो फिर दूसरा budget लेके आते हैं, वो फिर दूसरा budget लेके आते हैं, इसको हम कहते हैं, final budget, और यह कहीं न कहीं, July या August में आता है, depending upon the time, जब भी उसके बाद में, new government अपना पहला session लेके आएगी, तब final budget, याने technically, interim budget कब से कब तक के चल रहा है, February से, जब तक नया नहीं चल जाता, June, July तक के चल रहा है, और फिर जो final budget आ रहा है, वो July से लेकर के कब तक चलता है, अगले March, समझमारी बात, और फिर तो अगले पांच सल final budget आ नहीं आना है, तो in the year of election, you get two budgets, कौन से budgets, interim as well as final, final budget आपको कब मिलता है, every year on 1st April, sorry, 1st February, every year on 1st February, फिर election जैसे ही खतम हुआ, इसके आगे हर 4 साल, सिर्फ एक ही budget आने वाला है, that is final budget, एक फरवरी को आ जाएगा, जो भी नए finance minister होंगे, वो लेके आते रहेंगे, yes or no, budget समझमारी है, तो हर साल, बताए, 1961 का law, आप 2023 में उपढ रहा है, क्यों, क्या technically law बदल रहा है, या law सिर्फ amend हो रहा है, amendment कहां से आते हैं, budget से, everybody, budget कित्ते प्रगार के रहते हैं, दो, एक रहता final, दूसरा रहता interim, 2023 में जो budget आया होगा, final होगा, 2024 में जो आएगा, interim and final, दो आएगे, जो interim रहेंगा, technically वो फरवरी से जून तक वर्क करेगा, और जुलाई से जो भी नहीं सरकार अपना budget बनाएगी, वो चालू हो जाएगा, yes or no? अच्छा जी, sir, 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 budget क्या लेके आता है, budget brings amendment, amendment का मतलब क्या होता है, sir? amendment, amendment का पहले meaning समझो, amendment are the changes proposed, in budget, amendment are the changes proposed in budget, तो budget के अंदर में जो भी changes proposed होते हैं, उसको हम कहते हैं कि यह amendment आया है, yes or no? sir, हमें भी देखना है, कौन से website पे मिलेगा, www.unionbudget.nic.in, तो अगर आपको देखना है यह budget, तो आपको देखता है unionbudget.nic.in की website के उपर, हर साल जो भी budget आता है, present होते ही तुरंत website पे upload कर दिया जाता है, सरकार की website है, महां से data निकल जाता है, पूरा का पूरा. Sir, इस साल कितने amendment आये हैं, मतलब जो हमको पढ़ने हैं, 112. किते हैं? 122. सुर सारे उमको पढ़ने हैं, 80. सिर्फ? हां, मतलब 80 तो पढ़ने ही पढ़ने है, ऐसे तुम क्या को इत् predictive हो, कर रहे हैं, तुम्हारे ली तुम्हारे पूरा subject की ने, पूरा subjective amendment है, तुम्हार ले तुमको क्या परक पढ़ रहा पिछले साल क्या था, इतना react कर रहा है जैसे जबरदस्ती में, ऐसा कुछ तो, और वैसे तुमको पूरा नया पढ़ नहीं, यह सब मालूम था कि तुमको, यह सब सिर्फ वर्ड सुनें थे तुमने आज तक क्या है, हम इसको डिस अमेंडमेंड में, जो भी बजट आएगा, बजट तिरको अमेंडमेंड ला करके देगा, यह जो अमेंडमेंड रहेंगे, यह तरको कौनसी वेबसाइट पर मिल जाएंगे, unionbudget.nick.in, ठीक है, इस पर अमेंडमेंड मिल जाएंगे, अमेंडमेंड का मतलब है, changes, बरबर है changes सिर्फ DT में होते हैं क्या, तुम्हारे हिसाफ से, या IDT में भी change करते होंगे, so changes in DT and IDT, changes, क्योंकि जो अमेंडमेंड मेंडमेंड आते हैं, यह दोनों तरफ के changes लेके आते हैं, changes जो आते हैं, यह दोनों तरफ के changes लेके आते हैं, DT में भी लाते हैं, IDT में भी लाते है पेन निच्चे रख दो और सिर्फ इस फैट अबजक्ट के तरफ ध्यान दो, कल मैंने एक सवाल छोड़ा था आपके लिए, सवाल लिपीट करो न मेरे लिए प्लीज, और जिसको याद नहीं आर रहा वो जाके अपनी बुक पलट आए, एक्ट आया था 1961, रूल्स आये थे 1962 और ब्रो मैंने तिरे को बोला था ऐसा क्यों और ये सवाल मैंने तिरे छोड़ दिया था और मैंने कहा था आज डिसकस करूँगा, और देखो आज डिसकस करूँगा, लॉजिकली सम्झाऊँगा और तुम बोलोगे भाई, फुल रिस्प सम्झाऊँगा, वापस से सवाल रिपीट करो, एक्ट, रूल्स ये एक पॉइंट इदर रखा, ये दिख रहा है ये पॉइंट, ठीक है, एक्ट कंटेन प्रोविजन आफ लॉज रूल्स कंटेन इंप्लिमेंटेशन आफ लॉज एवरिबाडी, ये रखा इदर, ठीक है, दिख रहा ही है, दिखना ही चाहिए, यहां क्या है, एक्ट 61, रूल 62, यहां क्या है, एक्ट कंटेन प्रोविजन आफ लॉज रूल्स कंटेन इंप्लिमेंटेशन आफ लॉज, ये जो भी है, ये अमेंडमेंट से चेंज होती है, काई से चेंज होते हैं, ये अमेंडमेंट रख दिया मैंने इधर, ठीक है? इधर क्या है? Act Rules, इधर क्या है? Act contain provision, rules contain implementation. और यह जो भी Act change हो रहा है, यह काई से आ रहा है? Amendment, यहां तक क्या ठीक है? अब सुन. हर साल budget आता है, हर साल budget आता है, हर साल budget आता है, budget एक फरवरी को आता है, budget जो होता है, वो Finance Minister present करता है, यह जो budget आता है, इसके अंदर में direct tax के amendment आते हैं, यह amendment financially क्या आता है, यह amendment कौन से करना है, कैसे समझेगा? यह amendment कौन से करने है, कैसे समझेगा? तो आपको टेंशन लेने की ज़रोत नहीं है, lawmaker, law बनाएंगे, law implementer, implement करेंगे, law interpreter, interpret करेंगे, तब जाके समझेगा, नया amendment क्या करना है कुछ भी? amendment आए, जो IDT के amendments है, they are applicable from midnight, unless, otherwise, provided, तो जो indirect tax के amendment लेके आएंगे न भाई साब, यह उसी राच से लागू हो जाएंगे, like petrol prices, राद बारा बजे से लागू, so changes in indirect taxes are generally applicable from midnight, unless, otherwise specified, तो अब तक कि अगर कोई और date नहीं दियोगी, तो यह by default है कि वो उसी राच से लागू हो जाएंगे, अगर कोई अलग date नहीं दियोगी, कोई तारीख अलग नहीं दियोगी, यह उसी राच से लागू हो जाएंगे, clear है मालिक? DT के amendments, pen down, DT के amendments are applicable from first day of next year, वापस से सुनिए मेरी बात को, DT के amendments first day of next year से लागू होते हैं, क्योंकि पूरा income tax assessment year, आने वाले साल की language में लिखा है, उचो ऐसा क्यों? भाई, current year में तो तुम income कमाओगे न, understand, 1-4-2023 से ले करके, 31st March 2024 तक के तो तो तेरी income compute होती रहेगी न, 31st March 2024 राद 12 बजे तक के तु धन्दा करेगा वो इस साल में आएगा, तो 23 से लेके 24 तक का जो income है वो तो income calculation का होगा न, क्या राद में बारा बजे टैक्स पे करेगा, stop, टैक्स पे डिपार्टमेंट में होता है या डिपार्टमेंट को होता है, राद बारा बजे ओपन रहेगा, गो बैंक, नहीं, यानि आपको टेक्निकली इस साल तो सिर्फ income compute करना है, अच्छा 31st March के accounts भी 31st March को final नहीं होते है, वो इसके बाद होते है, यानि उस साल की income पे tax के आप उस साल देते या अगले साल देते होंगे, मेक सेंस टू यू, वापस से सुनो, ऐसे कैसे समझा, बुल नहीं समझा, मैं वापस सम्झाएगा, वापस सुन, 14-2023, तेरा financial year चाल हुआ, हलो, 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 आवाज नहीं हारे, ट्रिंग ट्रिंग, हलो, 14-2023 से तेरा financial year चाल हुआ, ये तुने 12 माई ने income कमाई, 31st मार्च 2024 को तेरा year खतम हुआ, अकाउंटिंग डन हो गई क्या, अरे जो बीर बार होगा, वो तो रात में 31st मार्च 2024 को रात 12 बज़े भी चाल हुआ ना, 12 बज़े तक का जो आखरी बिल होगा वो भी तो इस साल में जाएगा ब्रो, अभी अकाउंट शेटल हो गए, नहीं, अकाउंट शेटल भी टेक्निकल अगले साल होगे, तो इस साल में आप से पी income कमाते हो, इस पे tax अगले साल देते हो, तो जिस साल में इंकम कमाई, उसको कहा जाता है previous year, क्या कहा जाता है, जिस साल में इंकम कमाई, उसे क्या कहा जाता है, जिस साल में इंकम कमाई, उसे क्या कहा जाता है, अले बंदो, जिस साल में इंकम कमाई, उसे क्या कहा जाता है, उसके आगे के year, जिस साल टैक्स पे करत उसको बोलते, assessment year, उसको क्या बोलते, वापस से, जिस साल income कमा है उसको क्या बोलते, और इस पर tax आगे के year में पे होता है, उसको क्या बोलते, so क्या मैं English case line को कह दू, income of previous year taxable in assessment year, फिर समझ में आगे तूंगा, बोलो नहीं समझा, income of previous year is taxable in, so whatever you will earn between 23-24, you have to pay tax between 24-25, तो आप बताईए, income tax current year की language में लिखा होना चाहिए या आगे के साल में लिखा होना चाहिए, makes sense, क्योंकि income tax जो तुम पे कर रहे है, वो आने वाले साल में पे करना है, इसलिए पूरा income tax की जो language है, वो assessment year में लिखी है, कौनसे year में लिखी है, assessment, आगे के साल में लिखी है, तो अब तू सोच के बता, act तो 61 में आ गया होगा, exactly implement कभ वुआ होगा, hence prude act 1961, rules 1962, act contain provision of law, rules contain implementation of law, logic. Bro, logic समझ में आया क्या? अरे आया क्या? How dare you, बुलो नहीं आया? आपस सम्झेंगे. तुमारा जानता, मेरा नहींता, मैं अपने आपको आपस सम्झा रहा हूँ, विजे सुन. हाँ, हर साल, एक अपरिल को, क्या चालू होगा, येर चालू होगा? सुनो, एक भाउ, प्लीज बाजू. कल हमने एक सवाल चोड़ा था, सवाल क्या था? Act 61, rules 62, ऐसा क्यों? ये सवाल इधर खड़ा है? Act contain provision of law, rules contain implementation of law, ये इधर खड़ा है? हर साल changes आते, changes कैसे आते, lawmaker law बनाता, implementer उसको implement करता, तब जाके implementation में तकलीफ आती, वो बताता, law change करना है, या फिर interpretation में case आता, तब वो समझाता कि law को क्या करना है? Change, lawmaker, implementer and interpreter, तीनों मिलके लोग को amend करते, ये amendment आता, बजट से, अब बजट में जो amendment आता है, वो लागू कब से होते? Indirect tax के amendment उसी राथ से लागू हो जाते, लेकिन direct tax ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि पहले आप income कमाओगे, income पे tax दोगे, तो 14-2023 से ले करके, 31 मार्च 2024 तक के तो सिर्फ आप क्या कमाओगे? income, अपनी income determine करोगे, books of accounts finalize करोगे, तब पता चलेगा income कितनी है? इसी साल टैक्स पे कर दोगे? टैक्स का पे करना है अगले साल, जो इस साल की income कमाओगे उस पे अगले साल, तो technically आपको क्या लगता है, income tax current year की language में लिखा है या आने वाले साल की? जिस साल income कमाओगे उसको क्या बोलते हैं, so can I say income of previous year is taxable in assessment year, income of previous year is taxable in assessment year, income of previous year is taxable in assessment year, don't you just chill, income of previous year is taxable in assessment year, हाँ, तो पूरा income tax current year की language में लिखा होगा या आने वाले साल की language में लिखा होगा, ये बात clear है, तो 1961 में जब पहली बार act लेके आया होगा, क्या 1961 से act लाग हो गया होगा? implement कब से हुआ होगा, rules कौन से साल से आने चाहिए, hence act 1961, rules 1962, भाई और बेनो, ये ही तो मैं तुम्हें कल समझा रहा था, book का पहला page, पहली line फिर पढ़ो, अब समझ में आएगा या लिखा क्या है? the act came into force on, 1st April, मेरे प्यार भाई और बेनो, कोई other act ऐसा नहीं मिलेगा, कि 2013 का 2014 में लागू होगा, companies act, हमारा ऐसा ही है, लिखा 61 है, चालू 62 से होगा, समझा रही ये बात, अब आज कोई पूछे, act 61 में आया, rule 62 में आया ऐसा, क्यों? तो उसको कहना, दो पूरे दिन लगते हैं समझने के लिए, आज जाना, अपने Insta, Facebook, Twitter, Snapchat, Bumble, सब जगा लगाना, act 61, rule 62, लोग पूछेंगे, क्या है, क्या डाल रहा है? C.A. thinks, चार घंटा भी ताना पड़ता, तब समझ आता ये डिफरेंस क्या है, दिखने को एक डिखता है, सिफ एक येर, समझने को पांच घंटा लगता, धीरे, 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 जब एक एक वर्ड में घुसोगे, तो एंड में समझ में आता इत्ता बड़ा गेम था, क्लल का चांगलवाटल का, चांगलवाटल का, चांगलवाटल का, रुको, खतम नहीं होगा, इधरा है, अभी तो शुरू हुआ है बटा, हाँ, तो IDT के अमेंड मेंड कब से अपली के बले, मालिक फुल रिस्पेक्ट, आज जाना, अपने घर पे बताना, अपने दोस्तों को बता इधरा, Act 61, Rule 62, हाँ भाईया, क्या रहता है, DT होता है, थोड़ा attitude, एंटर में आगवाए तो, अगले साल लागव होता है, क्यों भी ऐसा क्यों होता है, ब्रो, current year में तो तो इंकम कमाएगा न, इस इंकम पे टैक्स अगले साल देगा, इंकम जब तक finalize नहीं होगी, उस पे टैक्स कैसे निकलेगा, रहे, उसके आखों में आसू आ जाएंगे, वो सोचना लगे है, तभी साला ये इंटर में है, अंदर की सच्छा उसको पता ही नहीं है, उसको ऐसा भारी लाओं, सीनिय जब में हैं, ये क्लियर है ये बुरू, चलो, जल्दी से, ध्टिके अमेंडमेंट्मेंट्मेंट्मेंट्स कबसे आपलीके बहले है, इसको तैम लाओं में समझते हैं जरा, इसको तैमलाइन में समझते हैं, येस इसको जरह टाइम लाइन में समझते हैं ओ यह है सुनो ऐसा हुआ होगा ना 1st फर्वरी 2023 को क्या आया होगा बुलना ब्रो 1st फर्वरी 2023 को क्या आया होगा बजट 1st April 2023 यहां से आपका law new law क्या हो चुका है start 31st March 2024 यह क्या हुआ आपका year end अब इस year में आपने जितनी income earn करी 24-25 में आप क्या पे करेंगे taxes पे पे करेंगे तो इस year को क्या बुला जाएगा previous year और इस year को क्या कहा जाएगा we are yet to discuss previous year and assessment year तो सिर्छ छोटा shortcut में ही लिख के रखना इसको तो एक कि भी अपना आप तो laying in दesyा प्ne도 करेंगे झाल करेंगे तो दो हुआगा जितनी आपका है झाल सū contest头 23 करेंगे क्या 5 चाह आपका तो झाल झाल बुलो नहीं समझा ऐसे कैसे बुलो नहीं समझा देख एक फरवरी को निर्मला दीदी आई होगी बजट डिकलेर किया होगा एक एपरिल से 31st मार्च यह तेरा फिनांचल यह जब तू इंकम कमाएगा इंकम टैक्स निकाल सकता है क्या नहीं तो यहां तू सिर्फ इंकम उर्न करेगा टेकनिकली जो बजट तेवीस में आया टेकनिकली जो बजट कहा है तेवीस वो तेवीस से लागू होना शुरू होता है लेकिन actual implementation कब होगा उसका 24-25 जब तू tax calculate करता रहेगा एन हेंस हेंस जिन लोगों का मेय 24 नवंबर 24 जून 24 अबलिक डिसेंबर 24 होगा इनके लिए finance act दो हजार चोवीस वाला काम का है या दो हजार तेवीस वाला पक्की बात क्योंकि दो हजार चोवीस में जो बजट लेके आएंगे इन्ट्रीमेन फाइनल बजट वो तो कौन से साल के लिए होगा दो हजार पच्चिस के लिए होगा तो आप सभी लोग याद रखेंगे आपको finance act दो हजार तेवीस काम का है लिख के रखो तो अगर आपका गलती से में 24 नहीं हो पाता तो आपको DT दूबारा पढ़ने की जुरूत नहीं है हाँ पर नवंबर चोईज भी नहीं हो पाता तो आपके हिसाब से क्या होगा DT वापस पढ़ना पढ़ जाएगा क्यूं? Finance act अब आपको याद हो तो कल मैंने क्लाइन बूली थी अगर आप नवंबर 23 वाले बच्चे और में 24 में दे रहे हैं यू अगेन हाव तो प्रिपार DT समझमारी वात क्यूंकि Finance Act ही बदल गया जिसने नवंबर 23 दिया होगा उसको बजट कौन सा लगा होगा? 22 तो तुमारा attempt में 24 है जान सा सुनना? तुमारा attempt में 24 है और, फरवरी में बजट आ गया कोई बच्चा में को ऐसा तो message नहीं करेगा ना शरीय budget हमको काम का है क्या? वो तुमारे काम काही नहीं है, तुमारे को पिछले साल वाला budget लेना है समझ में आरी यह बात? चलो, वापस से एक बार. Fourth time, budget, budget कितने तारीख को आता है? कौन प्रेजेंट करता है? prepared कौन से act के हिसाब से होता है? FR, BM, in the year of election कितने budget? interim budget and? and हर साल क्या आएगा? budget से क्या आते है? amendments, amendments कहा सिब DT में होगे, IDT में होगे? IDT के amendments are applicable from? DT के amendment is applicable from first day of next financial year. तो क्योंकि पूरा income tax कौन सी language में लिखा है? आने वाले, current year में तो सिब income निकालोगे, इस income पे जो tax देंगे, वो कब देंगे? अगले साल, इसलिए पूरा income tax आने वाले साल की language में लिखा है, hence Act 61 rules 62. क्योंकि Act 1961 में जो budget आया होगा, उसका actual implementation तो 62 में ही हुआ होगा. 61, 62 में income कमाई होगी, इस income पे tax 62, 63 में दोगे. Everybody, yes, जिस साल income कमाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? जिस साल tax पे करना, उसको क्या बोलते हैं? Clear है, तो जो बच्चा May 24, November 24, June 24 या December 24 दे रहा है, आपको Finance Act 2020, 3 applicable है, जो 24 में दो budget आएंगे, वो दोनों भी आपको applicable नहीं है, Saturday ब्रो? तो अब हमने discuss कर लिया, हाँ, अब हमने discuss, हाँ, जी, एक सवाल है, हाँ, कोई problem नहीं, income computation में change नहीं होता, income computation में change नहीं आता, वो same ही रहने वाला है, हाँ, जी, एक सवाल, अच्छा सवाल है, interim budget BJP ने दिया, suppose वो ही वापस repeat हो गए, आप शोर okay भी बोल सकते थे, और नया government वापस BJP आया, तो क्या वो same budget रखेंगे या नया budget करेंगे, यह उन पर depend करता है अब उनका five year plan क्या है आगे का, तो वो same भी रह सकता है, वो हो सकता है, बोले कि भीया ने, यह से में रखो हमको मालू में, जैसे 2019 में, उनने जो interim लाया था, वो ही final किया, उनको इतना confidence था positions पे, उनने बोला, भाई हम चलने वाले हैं, तो यह चलने दो हमार को कुछ change नहीं करना, बट यह हो सकता है, कि उनके five year के आगे के plan क्या है, उस basis पे, वो change ला सकते हैं, पर generally ऐसा होता है, मतलब आज तक इतने सालों से हम लोग भी देखते आए हैं, interim budget और final budget उस साल में changes नहीं लेके आते, in order to avoid maximum confusion, उनको कुछ amend करना भी है, तो अगले साल जादा amendment कर देते हैं, एक साल से कोई बहुत बड़ा फरक नहीं पड़ जाता उनको, yes or no, technically उनका play area सिर्फ 7 आट मेने कही रहता, तो वो यहां कुछ नहीं करते हैं, जो करना है फिर अगले साल कर दालते हैं, yes, हाँ जी, oh, the income tax act 1961, कितनी चीज़े पढ़ ली बेटा, तीन, बताइए 1961 का लोग आज पढ़ रहे हम आउटडेटर तो नहीं हो गए, हर साल क्या रहा है इसमें, सौटेडे ब्रो, तो technically हर साल, एक्ट लिखा 1961 है, हमारा contract जैसा नहीं है, हमारा हर साल अपडेट होता बोल करके, yes, okay, चलो जी, अब, मैं सभी लोगों को लेके आता हूँ, यहां आपका basic वाला जो पढ़ता है, यह खतम हुआ, अब तक क्या पढ़ रहे हैं, basic, अब आप section में जाओगे, अब आप कहां पर जाओगे, section, ठीक है, पहला section, section 298, एक मेंद, पहला section पहला होता है, DT में ऐसा नहीं होता, DT में पहला section 298 होता है, मतलब सरेंड वाला, हां, बताईए, CBDT और CBIC बनाया गया था, वाइ आप मेट CBDT और CBIC, यहार पर्मनेंट बोड़ी, इस यहार मेंद बोड़ी, इस यहार मेंद बोड़ी, don't you think you have to delegate the power that whenever you feel correct, for implementation of law, you take your own calls, yes or no, अगर किसी को, भाई, किसी को अधिकार दे रहे हो, तो उसको power भी तो देना पड़ेगा, तो ऐसे case में, section 298 insert किया, income tax में, कौन सा insert किया, बूल जल दी से, 298, और section 298 insert करके बूला, if any difficulty arise in giving the effect to the provision of this act, central government may by general or special power do anything not inconsistent with the provision, which appears to be necessary or expedient for removing the difficulty, 298 में सिर्फ power दिया, कहा, अब हम power CBDT को देते है, आगे चलके implementation में, किसी भी तरेकी का तकलीफ आता है, इसको deal कौन करते बैठेगा, CBDT, clear है मालिक, central government ने ये power अपने हाथ में दे दिया, general order निकालो, special order निकालो, और ये clear करते बैठेओ, अब आते हैं पहले section पे, section number one, अब जरह देखे, ये भी हुआ क्या हमारा, भाई, budget किते प्रकार के होते हैं, दो, final and interim, every year and in the year of election, clear है, direct tax के amendment, first day of next year, indirect tax के amendment, midnight, एक February को दीदी budget लेके आएगी, एक April से ये implement होना शुरू हो जाएगा, और tax is payable in the assessment year, ये AYPY लिखावा दिख रहा है मालिक सबको, चलो, अब आते हैं section number one पे, बताईए, section number one, किसी भी act का होता है, short title, extent and commencement, अब आप इसको पूरा जानते हो, the act will be called as, income tax act, it extend to, whole of India, इस बारे में सबको जानकारी है, अच्छा, act तो 1961 से आगया, implement कब से होगा, एक एक वर्ट समझ में आ रहा है, किते section है, किते schedule है, Saturday sir, यह हो गया, आपका section number one, जो हम almost खतम कर चुकी है, चलिये, register में यह नहीं लिखना, इन्होंने कहा, whole of India, यह India मतलब कल, हमने discuss किया था बेटा, India extend up to, clear है, तो जरह यह देखिये, India का coast, India कहां तक extend कर रहा है बेटा, 200 nautical miles, सरा समझ लिजे, क्या पानी के अंदर का भी part cover है, पानी पे का भी part cover है, above the sea base भी cover है, yes, so anything within this 200 nautical miles is a part of India, सर, what if, if the other country is also sharing the waterways, जैसे अभी श्री लंका और इंडिया, इनका 12 km तो दोनों का common ही हो जाएगा, दोनों country mutually decide करती है, इसके लिए एक agreement बनता है, called as DTAA, clear है मालिक, okay, सर, एक nautical mile कितना होता है, यह जो Nm है, यह nanometer है क्या, नहीं, इसको बोलते नautical mile, इसको क्या बोलते बेटा, nautical mile, one nautical mile is equal to 1.843 km, one nautical mile is equal to 1.843 km, और यह एक imaginary line है, यह कैसी line है, imaginary, समुद्र के अंदर कोई ढूनते नहीं बैठेंगा, कि exactly हो line कि इदर है, तार तो इदर दीखी नहीं रहे, तारा सिंग कैसे जाएगा, no, imaginary line है, एक पिछले बैच की बच्ची ने बड़ा समझदार सवाल पूछा था, सर आपने यह सिप लेफ्ट साइड में दिखाया है, राइट साइड में हुआ तो, मैंने का बिटे, रिस्पैक्ट, यह सब जगह से है, फिर मैंने उसको बोला सब जगह से है, तो उसका unique question, सर पर इंडिया के उपर साइड तो अफगानिस्तान, पाकुनिस्तान और चाइना है न, तो फिर वहां कैसे होगा, मैंने बोला, वहां नहीं होगा, पर सर आपने तो बोला, मैंने बोला यह waterways है, जहाँ water ही नहीं है, वहां क्यों दिमाग लगा रहे हो, is this clear, so India कहा तक, अच्छा, मैं आपको एक बात बता दू, point number one, पहले ही clear कर दू, income tax में, section याद करना mandatory नहीं है, like companies act, क्योंकि यहाँ पर इतने हैं, वो होई नहीं सकते याद, तो यहाँ पर section number, याद करने का नहीं, हो जाएंगे, यह मेरी guarantee, दूसरा, यहाँ case law याद नहीं रखने, हो जाएंगे, यह मेरी guarantee, तीसरा, यहाँ पर कोई specific format नहीं है, solve करने का पहले provision, फिर ये, फिर वो, फिर वो, हमरे यह ऐसा नहीं है, because every question is different, every question is different, तो यहाँ वो नहीं है, तो बिल्कुल यह सवाल, सर, definition learn करना, जरूरी नहीं है, हो जाएगी, यह मेरी guarantee, ठीक है, आजाओ, करवादूँगा, so point number one, मस्ती करना हूँ, जो जरूरी होगी, exam oriented होगी, सिर वो बता दूँगा, unnecessary कभी भी किदर भी नहीं बिना, DT बहुत ज़्यादा बड़ा है, yes, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा, तो जितना काम का है, exam oriented है, सिर पढ़ेंगे सब, लिखेंगे उतना जो काम का है, so India कहा तक extend हो रहा है, बोलो जल्दी से, ठीक है, India का definition is much more relevant in IDT rather than in DT, हमार को कोई काम नहीं इसका, yes, पढ़ हा, लिखा है तो पढ़ने का है, India means territory of India, as per article number one to the Indian constitution, its territorial water, sea bed, subsoil underlying water, समझ में आ रहा है क्या, sea bed पानी पे, subsoil पानी के अंदर, continental shelf exclusive, inclusive economic zone, another maritime zone, and the air space above the territorial water, बात वही हो गई, पानी के अंदर, पानी पे, पानी के उपर, 200 nautical mile में आपने कहीं पे भी income generate कर ली, that will be subject to income tax, in India, 200 nautical miles के बाहर है, दोनों country का mutual decision हो सकता है, जैसे इंडिया और पाकिस्तान, कुछ waterways दोनों share करते हैं, yes, कुछ waterways दोनों share करते हैं, तो दोनों के बीच में, taxes के purpose से mutual agreement बनता है, ऐसा हो सकता है कि वो income सिप इंडिया रख ले, ऐसा हो सकता है वो income पाकिस्तान रख ले, ऐसा भी हो सकता है, कि दोनों कुछ part, कुछ activity की income पाकिस्तान रखेगा, कुछ activity की income इंडिया रखेगा, ऐसा भी हो सकता है दोनों exempt करने, तो possible है, यह possible है, यह दोनों country के mutual consent पर होता है काम, अच्छा जी, और मैं आपको एक बात बता दू, आप किसी भी country के कुछ भी war हो जाए, यह जो taxation treaty है, वो उससे अलग होती है यह taxation treaty उससे अलग होती है, राइट, चलिए, section 1, वो शॉटराइटल, extent and commencement, exam and review not relevant, 225 way, India, India extend up to 200 nautical mile, इससे उपर अपने काम का नहीं है, exam and review से, section number 4, Sir एक बात बताओ, जब भी हम कोई act पढ़ते हैं, 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है, आप 298, फिर 1, फिर 224, सब sequence है, numbers से income tax में कुछ game नहीं होते हैं, यहाँ पर sequence चलता है, पूरा का पूरा, तो जिस sequence में हम चल रहा है, उस sequence में कर लेगे, section 4, as it is, जितने words के साथ ए सब्सक्रान कार ले उने, बीए सकति और कारना है, 1 होता है, यहाँ यहाँ जढ मीएर आइंप जहाँ थैवे, चुराब के साथ एनिए, ऎधर प्रम, के साथ चलता है, एनितने इना कुछ है, 5 हता है, 5 है 24 में कुनका की साथ थ Uranus, जढ में कर अख घए dudesो औरा का फिर बiphany ब झाल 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 जिस सीक्वेंस मैं जितने स्लो जाओं प्लीज वैसे चाहिए. इंकम थास चाहिए पएबल नहीं सबने नहीं बुला income tax is payable for any assessment year at the rate specified in annual finance act in respect of total income of any person in previous year बरेबर एक और बार बोलेंगे चलो साथ में ठीक है 1-2-3 start income tax is payable for any assessment year at the rate specified in annual finance act in respect of total income of any person in previous year हां कुछ तो vibrant लग रहा है है न सब लोग इतना सब बुर एक बार और चलो फड़ी से तुमारे X के लिए start X है की नहीं है X है की नहीं है नहीं है तो चलो उसकी यादों में हम बोलो 1-2-3 start income tax is payable for any assessment year at the rate specified in annual finance act in respect of total income of any person in previous year तो आपको नहीं है तो आपको नहीं लगता इस वर्ड को तो हम अल्रड़ी तोड़ ताड़ करके आ गए है ठीक है अब दिखो कितने वर्ड बाकी है हमें income वर्ड समझता है क्या नहीं assessment year समझ रहा है क्या नहीं annual finance act की rate समझ रहे गया नहीं total income क्या होती है समझता है क्या person में कौन-कौन आता है समझता है क्या previous year क्या होता है समझता है क्या इन सब को तोड़ना पड़ेगा आपको तो पता है मैं average बच्चो हूं यह मेरे को इन सब को तोड़ना पड़ेगा यह हर एक word है जो अगले दो दिन तक चलते रहेंगे हरी इत्ते सारे word है आपको तो बता है पहली बारे मैं act पड़ रहा हूँ आपको तो मालूम है ना आप पड़के आयों मैं थोड़न पड़के आयों अब tax word सिर्फ एक जाना पेचाना word इसमें एक ही है tax जिसको भी हमने तीन पार्ट में लिखा what is tax, direct tax, indirect tax, tax include tax, sarcharge, ses फिर हम लोगोंने तीसी चीज लिखी कि भी है tax के type किते है yes or no उसमें भी तीन पार्ट थे चलो आप डिसकस करते है income जिसका आपको था इंतजार income ठीक है, पिन वेन नीचे लोगो अभी 15 मिनिट पिन का कोई काम नहीं है और प्लीज सभी लोग, specially मेरा वो वाला बच्चा, ये वाला बच्चा, सहरा डिजर्ट वाला और इधर वो पिलर के पीछे वाला, आप लोग भी support करेंगे, ठीक है, जवाब देंगे हाँ, income, मैं आपको सबसे पहले examples दूँगा, और आपको सिर्फ मुझे ये बताना है, income है या नहीं है please right now, don't go into the matter, ये tax लगेगा के नहीं आपके हिसाब से सिर्फ ये समझना है, ये income है या नहीं है तो मैं prestige point पर समोसा बेचता हूँ is it an income or not, मैं prestige point पर classes लेता हूँ, chicken बेचता हूँ, income, acting करता हूँ, stand-up comedy, income, मैंने कुछ बोला ही नहीं, मैंने कुछ बोला, cricket खेलता हूँ, advertisement करता हूँ, investment किया company में dividend आया, रस्ते से जा रहा था, भेलपूरी खा रहा था, दो अचार नहीं बंद हो गया, 500 का note मिला, is it an income, online वालो, is it an income, सोचो, मैंने discussion करने नहीं बुला, सोच के रखो अपना discussion, मैं वो Sultan Mirja, मडर किया, पैसे आया, मैं वो Don, मडर किया, पैसे आया, powder बेचा, income आई, powder बेचा, इनकम आई, powder बेचा, इनकम आई, क्रिकेट का सट्टा लगाता हूँ, जननत का इम्रान आश्मी है मैं, is it an income, मैं मंदिर में गया, तिरुपति बालाजी, भगवान के लिए इनकम है क्या हो, हमें नहीं पता, इसलिए तो हमें, person मतलब क्या है, ये समझना न, इस भगवाना person, तुम नो कहें, पढ़ा कि तुमने, no, तीन तरखे के बच्चे होते हैं, एक होते जो पढ़ते हैं, एक होते जो मस्ती करते, तुम तीसरे आविशकार करते हो पढ़ाया इने उसको कैसे समझ मैं तुम्हार को भगवान इंकम परसने या नहीं है कैसे डिसाइड किया तुम्हें भगवान परसने या नहीं है करेंगे डिसकस, रुको तो मैंने अभी तुमको सिब सोचने बोला, आगे दिमाग लगा नहीं बोला येस, तो बताईए मैं टायर पंचर सुदारता हूँ, इस इते मैं इंकम तो एक दिन मेरी बुवा मेरे घर पे आई और उननों नों में को पांसो रुपय लिफापे में दीए इस इस इन इंकम सोचते जाए है हमें डिस्कॉशन करना है ठीक है, सोचते जाए है इदिन पैसो की बहुत जरौत पड़ी, मैंने मेरी किड्नी बेच मारी Is it an income? Yes Is it an income? सोचते जाए है, ठीक है? मैंने कहा, फिर, मैंने कहा, फिर, मैंने कहा, मैं सिर्क बोलते जा रहा हूं, तुम अपने मन में एक डिसिजन लेलो, फिर हम लड़ेंगे, जगडेंगे, कुछ तो करेंगे Yes, income है या नहीं है, तुम decide कर लो तो बच्पन में है न, क्या हुआ था, मेरा रूट कनाल हुआ था, तो उस टाइम पर सोने का दाथ पपा ने डलवा दिया, पैसो की जुरत पड़ी, मैंने बेच मारा दाथ बेचा, सोने का, पैसे आए, Is it an income? Yes सोचते जाओ, फिर मैं मराथी मूवी प्रोड्यूस कर रहा था, आर्ची, wherever, महराश्ट्र गौवर्मेंट से सबसीडी आई 40% की, प्रोडक्शन कॉस्ट के 40% महराश्ट्र गौवर्मेंट से आई, Is it an income? Dream 11 में टीम बनाई, एक करोड रुपे जीता, Is it an income? लोकल भहिया के पास जाके 60 लगाया, Is it an income? सोचते जाओ, सोचते जाओ, सोचते जाओ, कोई तकलीप नहीं है, सिदा सिप सोचते जाओ, कि क्या यह income है, यह income नहीं है, ठीक है? अलग-अलग example चल रहा है हमारे, मैं न, you know Infosys में job कर रहा हूँ, salary मिल रही है, Infosys में job कर रहा हूँ, salary मिल रही है, Prestige Point के पास बच्चे आते पढ़ने के लिए, तो मैं PG में बच्चो को रखता हूँ और monthly rent लेता हूँ, वो एक्जम नहीं मानोगे तुम, वो भी income है, मैंने shares बेचे, loss में, अब सवाल यह है, do income also include negative income, concept समझा गया, सवाल यह है, do income also include negative income, चीक है, तो चली एक-एक करते हैं, सबसे पहले, powder बेचा, drugs बेचा, murder किया, हवाला किया, पैसे आए, is it an income, those who say, those who say yes, raise your hand, बढ़िया, यह income है, those who say, यह income नहीं है, please raise your hand, और जिनने हाथ ने उठा है, उनके कहाँ busy है, अरे, मतलब हो सकता है, लिख रहे हो, possible है न कुछ लिख रहे हो, गंदी सोच, possible है न कुछ लिख रहे हो, हाँ, तो कुछ जो कह रहे हैं, income है, please एक बार और, हाँ, कुछ जो कह रहे हैं, income है, ठीक है, यह income है, ठीक है, उठ जा, खड़े जा, ठीक है, यह हमारे पास एक भाई है, जो कह रहा है, income है, illegal activity से आने वाली income, income है, कौन कह रहे हैं नहीं है, कौन कह रहे हैं नहीं है, खड़े हो जो भाई, ठीक है, आपका भरपूर entertainment की जिम्मेदारी मेरी, दोनों पक्ष, आपको आवाज नहीं आए, मैं सुनाएगा, ठीक है, आपको सीधा इसके आँख में देखके बात करनी है, आप अपने client को defend कर रहे हो, आप अपने client को defend कर रहे हो, ठीक है, आप कह रहे हो, यह income है, मतलब आप income tax department से हो, वो कह रहा है, यह income ही नहीं है, मतलब वो income tax department से नहीं है, लो इंकम का डेफिनेशन है मैंने कब पढ़ाया पैसे ने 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 मैंने एक भी डेफिनेशन पढ़ाई अरे सब्जेक्ट चालो नहीं कि आपने डेफिनेशन कि तरसे पढ़ी हाँ income मत अजूम बोलो ना ऐसा मत बोलो लो गोशा को जाएंगा ये कप पढ़ाया master ने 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 point to be noted my lord हाँ इसको जरा लिखो मत बत आप समझ लो हाँ ओ my lord जागो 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 ग्राहक जागो हाँ अरे भाई income income होती है क्या legal क्या illegal ऐसे कहना है ना तुम्हारा income income होती है कमाया हाँ income है तो tax भी देना पड़ेगा हाँ लेलो हमको देने मैठे है हमको कोई तक्लीब ने आरे 100 कमाया 30 देना है ना दे देगे है चलो हमको क्या प्राब्लम है illegal भी चलेगा है यह illegal act के लिए पैसा ही जब्त कर लेगा एक मिनिट बताएगा कौन पर एक सवाल है बताया ने तो tax कैसे देने के लिए अग्री करोगे यह तो कोट का देन मटकाना जा रहे है और जब दिखाओगे ने तो पता कई से चलेगा है अब भी भी किसको लग रहे है इनकम है कोई अच्छा की केज दें उसके आत में हां खड़े हो खड़े हो क्लाइंत को सिफ्टर काना थे क क्या मरा रहो तैंट हो एव हेलो पैसा पैसा होता है गांधी जी की तष्विर हरेकशल क्वट है लीगल ईंकम हैös हम क्यों इक सब करण हो यह लीगल है नहीं है क्यों क्यों इक सब क्यों यांलीगल PRESID ग्रान्व्स पाता है अब इन लेका हट भाई पैसा पैसा होता है, भाई बात समझ पाउडर बेचके आई या पाउडर बेचके आई, इंकम तो इंकम है, हम तो टेक्स करेंगे, आप बुक्स में शो कैसे करेंगे, बस इतना एक्सप्लेइन कर लिजे, मैंको बुक्स ही नहीं बदा नहीं, मेरेको बुक्स नहीं है तो वो ब्लैक मनी हो गया ना साब हाँ तो आप बोल रहो ब्लैक भी है बुक्स नहीं भी बनाई तो भी टैक्स करूं मैं टैक्स भी नहीं दूंगा मैं टैक्स भी नहीं दूंगा I like you as a friend कहाँ ऑज़िए़ ना मतलब आप उस पर टैक्स नहीं देंगे वो हो कहना ही ये क्वे यह इनक., हुम इस पर टैक्स नहीं देंगे तो हम कॉन्कूलूड कर रहा है क्या इस पर टैक्स नहीं देना एसा तो जवाब दो मराठी में एक कावत है, बाप दाखाऊ नहीं तो श्राद्द कर, अभी है तो प्रूव करके दो, मैंने तुमको ये बाद, मेरा जवाब अभी तक आया नहीं है, मैं सिर्फ तुमको लडा रहा, पर मैं चाहता हूं तुम अंदर से गलत निकालो तो सही अंदर जाए, जी बच इल्लीगल है तो नौट टैक्सेबल हो जाएगा, इल्लीगल है, हाँ वो भी वही को रहे है, वो भी वही सपोर्ट कर रहे है, कि ये इल्लीगल है, हमको टैक्सी नहीं देना उस पर, आप एक ही बात, एक ही टीम में आप, इफ वही को, वो भी वही को, ये कह रहा है, सुनो, ये कह रहा है, ये इल्लीगल है, और हमें इस पर टैक्स नहीं देना, येस भाई, श्च, चुक, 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 हाँ, सर, इल्लीगल के लिए किया गया, खर्चा में एक्सपेंस नहीं देंगे, हमें वो व्यक्ति चाहिए, जो कहें कि ये इंकम है, और इस पर टैक्स देना हीं पड़ेगा, एक मिनिट सर, महनत तो दोनों काम में लगती है, मा कहती है, कोई धंदा छोटा नहीं होता, धंदे से बड़ा कोई धरम नहीं होता, महनत तो किसी भी काम में उत्ति लगती है ना, ऐसा है कि आप बोलोगे, ये महनत नहीं है, महनत तो लगती है, काम कैसा भी हो, महनत तो लगएगी न आवरो, तो ये इंकम है, और एक मिनिट, legal है illegal है यह criminal procedure code देखते बैटे हम income tax में क्यों दिमाग लगाए point to be noted my lord अगर यह criminal activity है there is a separate law criminal procedure code CPC उसके लिए separate penalty है IPC मैं गाए को दिमाग लगाँ income income होती है अच्छा एक मिनट आप गुल रहे हैं white और black note का color तो change नहीं होता बात समझी है तो हम कह रहे हैं कि इस पर tax दिना पड़ेगा हाँ ओके आप books of accounts चेक करोंगे हम मनाते बोलो आपका जब से यह issue है ना books होंगे नहीं accounting कैसे नहीं होंगी accounting icon नहीं होंगी drugs sold वैसे भी मान लीजे आपका medical का store है white color का glucose का powder बेचो या हम white color का powder बेच रहे हैं बात तो एक ही है ना उसका research मिल जाएगा details आपको accounts बनाने का problem है ना हम बनाएंगे आगे बोलो books चाहिए हम देते हैं accounts अच्छा एक minute मैं all deep में जाता है foundation में accounts पढ़ते वक्त तुमको कभी किसी ने बताया कि सिर्फ accounting जो होगी वो legal business की होगी hello accounts में तुमको किसी ने समझा है accounting सिर्फ legal की होगी accounts तो तीन रूल, account is a very funny language वो तो तो तीन रूल देखे खादम होगया है ना तो फिर तो भी है सब कुछ अच्छा और मैं अगर drugs बेच रहो तो accounting का rule का हम बतल रहा है हाँ, point to be noted लिखना अगर उसको इंकम माना तो उल्टा गवर्मेंट का tax बोड़ रहा है तो गवर्मेंट छोड़ना क्यों चाहेगी for example cigarette शेहत के लिए बहुत मस्त है शानदार flavor में आती है सामने से जलती रहती है अंदर ठंक पहुचाती है बरबर ना तो दीखना इल्लीगल है क्या नहीं सरकार को इंकम मिल रही है काम का तुम उल्टा इल्लीगल को अगर इंकम मान ले तो सरकार को तो tax ज्यादा मिलेगा तो सवाल बता ही है इल्लीगल इंकम सिर्फ लीगल होनी चाहिए इल्लीगल भी इंकम ही है illegal income यह है and answer is चलिए दूसरे point पर आते है नहीं नहीं ऐसे दोड़ीन होता है हम income tax में tax नहीं रहे legality illegality CRPC देखते बैठीगा whatever is the end of the day we are thinking about night रात अच्छी गुदरनी चाहिए मुझे दिन का टेंचन नहीं है सो इस सवाल को यह है दूसरा अरे रुको रुको ऐसा भहुत सी चीजे आएंगे हां तो मेरी बू आई थी में को 500 का लिफफफ़ पकड़ाई थी इसको मैं GIFT कह सकता हूँ So, मान लो Babu की Shona ने जादू की टोना को तेड़ी बेर दिया yes तो बाबू Shona ने अपनी बाबू Shona को तेड़ी बेर दिया suppose मेरे ही size का दिया तो ये gift tax होना चीए कि ने होना चीए है होना चीए कि ने होना चीए है हाँ जी is gift income जी अगर certain limit के ऊपर जाए तो ये income है देखें मैं taxability नहीं पूछ रहा हूँ मैं अगेन आप सबको बता रहा हूँ आपका ध्यान बारबारीस पोइंट पे जा रहा है बेचे बचे आपका ध्यान बारबारीस पोइंट पे जा रहा यह tax होना आए नहीं मेरा सवाल बड़क्लियर है यह income है या नी हम बाद में decide करेंगे इसपे tax लगाना या नी पहले यह सोच के देखो वो income taxes है, income के definition में ला सकता है क्या, हाँ, बदाई है, मिलता जिसको है, मजा उसी को आता, तो tax भी वो ही देगा, देने वाले के लिए तो खर्चा है न, मान ले, तुने तरी पाच्छे गल्फरंड को टेडिवेर दिया, तो ते ले तो expense है, expenses में काई को tax लेंगे, जिसको मिल रहा है income उसकी है न, बटा, हाँ, तो is gift an income, बोल भाई, हाँ, हाँ, gift में सर consideration नहीं लगता, तो ये income नहीं हुई, क्योंकि contract नहीं है, without consideration, there cannot be contract, बरबर न, बट लव एक्सेप्शन, लव एंड उसके exception में था न, भाई आदे तरे भाई को, यादे मिन को, तो भाई का case फेल हो गया, अब बताईए, income है या निये, जी भाई, दो अलग-अलग चीचे है, हाँ, मैं क्या मुल रहा हूँ, tax होगा के नहीं गलग दिमाग, पैसा मिला gift, is it an income or not? वरेवर, best, तीसरा example, मैंने जवाब किसी का नहीं दिया, क्योंकि जवाब आज का matter है ही नहीं, इंतिजार करिए, इसे शायरी से समझाना चाहूँगा, एक ही दिन में समझ लोगे क्या मुझे, मैंने खुद को बनाने में सदिया भी ताईए, income tax 1961 से चले आ रहा है, एक दिन में थोड़ी न समझ पाऊगे, हौले हौले धीरे धीरे, हमें किसी दूसरे शायर भागना नहीं है, हम यहीं के हैं, चलो, start, तीसरा था, सुनो दो, तीसरा एक्जामपल था, कि मैंने मेरा किड्नी बेचा, पैसे आए, income है, income है, income है, income, income bro, hello, Gujarat, income, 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 तो किड्नी बेचना आपने इलीगल मानके, income मान ली, गजब की पारिशलिटी है भाई, किड्नी बेचने पर तुम्हारा लीगल, इलीगल कुछ ध्यान नहीं आया तुमको, किड्नी बेच आप ऐसा आया, income, चलिए ठीक है, accept करते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, वो, shares बेचे, loss में, पर वो तो negative है, इस निगेटिव अलसा एन इंकम, इस निगेटिव अलसा एन इंकम, चीक है, सोचते हैं, बहुत बढ़िया, फिर वो, सुनो ना, मिरको एक और सावल आया है, मैंने किसी किया, जॉब किया, salary कमा, is it an income, yes, PG, is it an income, yes, वो, अच्छो वो, subsidy मिली गॉवर्मेंट से, गॉवर्मेंट से, subsidy मिली, is it an income, yes or no, and answer is, यही हमको कल समझना है, आज बता दो ना सर, कैसा है, मैं आज बता दू, मेरे को कोई problem नहीं है, लेकिन रुको तो, इसको पता है, जो तुम अभी समझना चारे, उसको क्या बोलते है, curiosity, इसको क्या बोलते है, मालूँ मैं, curiosity, अरे कहा जा रहे, रुको जा रहा, मैंने लेक्चर खतम नहीं कया, जब लेक्चर खतम होगा, जब मैं कहूँगा, बाए बोलो बच्चो, और मैं को तो आज लेक्चर, दस मिनिट लेट मिला है, अईसा आज तुम्हारे लोग वाले टीचर, जब लेक्चर नहीं दस मिनिट लेट छोड़ा की नहीं छोड़ा, तो मेरा हाग बनता की नहीं, अचा सुनो, और और और, सुन, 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 पांच मिन, पांच मिन, सुन, और इंकम है मेरे पास, सर वो, दान पेटी में मैंने पैसे डाले थे, अब मैं एक एक करके आपको क्लियर करता हूँ, आज का पहला केस, इल्लीगल अक्टिविटी से रिलेटेड़, क्योंकि मोस्ली इशू हही है, एक जज्जमेंट है, इस जज्जमेंट का नाम है, T.A. Qureshi Supreme Court जज्जमेंट, T.A. Qureshi Supreme Court जज्जमेंट, अब इस जज्जमेंट में हुआ क्या था समझी है, इस जज्जमेंट है, जिसने ये डिसाइड किया, कि क्या एक्टिविटी से आने वाला इंकम, इंकम टैक्स में टैक्स हो सकता है या नहीं हो सकता, येस, तो अंडर्स्टैंड हुआ क्या था, TA Qureshi सब क्या करते थे, smuggling करते थे, और smuggling करके क्या करते थे, वो goods sell करते थे, एक दिन custom department वालों ने इनके goods confiscate कर लिये, ठीक है, और वापस दिये ही नहीं, अब जितने goods custom department वालों ने confiscate किये, इन्होंने profit and loss account बनाते वक्त, expenses book कर दिया, debit all expenses and losses, loss by confiscation, तो custom department ने जो confiscate किया था, उसको उनने loss claim कर दिया, matter EO के पास गया, EO books of accounts चेक करने लगा, जब EO books of accounts चेक कर रहा हूँ, जब EO books of accounts चेक कर रहा हूँ, जब EO loss from confiscation, गुलाय कुरेशी साब को कहा, मिया, क्या है यह, उनने कहा, sir, देखे, यह जो goods है, यह custom department वालों ने confiscate कर ल illegal activity है, मैंने अगर इसको allow कर दिया, मैंने अगर इसको allow कर दिया, तो हर वेक्ति illegal activity करना चल जाएगा, I cannot allow it, I cannot permit you to get this done, T.A. कुरेशी, वा साब, from past 10 years, you are taxing my income, the income is out of that activity only, तो यह क्या बात हुई, आपको allow करना चाहिए, मेरी income वही से आ रही है, ने, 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 यह हमको पहले पता नहीं था, अब पता चला है, income is taxable, expenses cannot be allowed, गलत, यह क्या बात हुई, I like you as a friend, अगर आपको मेरे income tax करनी है, तो फिर मेरे खर्चे भी consider करना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा, यह तुम्हारा order, अगर मेरी income tax करनी है, तो मेरे खर्चे भी allow करने पड़ेंगे, ऐसा नहीं हो सकता, तुम्हें मेरी success में रहना है, मेरे struggle में भी साथ रहना होगा, देखे, ऐसे नहीं हो सकता, यह illegal activity है, देश के अंदर में आप smuggling करके आने, my lord, यह illegal activity है, यह मैं allow नहीं कर सकता, अगर इसको allow कर दिया, तो देश में illegal activity चालू हो जाएगी, सार, एक मिरीट, फिर income भी tax मत करो न, जितना tax पिछले 10 साल चे बराया refund करो, लो, चलो, लो, यह check number, hello, QR code, भाई, बात simple है या नहीं है, तुमको अगर मेरी income tax करनी है, तो फिर यह मत पूछो, कहां से आई है, मजे करो, पर अगर मेरे expenses तुम claim नहीं कर सकते, एक तरफ तुम expenses claim नहीं करोगे, दूसरे तरफ मेरी income में tax करोगे, ऐसा नहीं चलेगा, matter court में गया, landmark judgment by supreme court, T.A. Qureshi judgment, illegal income is chargeable to tax, income tax has nothing to do with legal or illegal, there is a separate law, civil criminal procedure code, civil procedure code, the police will take action accordingly, it is not the responsibility of income tax department to check it's legal or illegal, income tax department is only, is only, logically, related to only one aspect, is it an income, yes, it is chargeable to tax, income tax has nothing to do with legal or illegal, अब आप पवडर बेचके कम हो, या पवडर बेचके कम हो, income income tax महीं आईगी, supreme court का landmark judgment, और अब मेरे बच्चे से पूछना चाहूँगा, बता, interpreter ने अगर कोई decision दे दिया, do it became law, interpreter ने अगर कोई interpretation दे दिया, do it became law, yes or no, खतम, तब से, आपको पता है, income tax department को इसे income भी consider करना पड़ा, और इसका deduction भी देना पड़ा, loss का deduction भी देना पड़ा, income tax department हारा था, और इतिहास कवा है, जब तब income tax department आया है, अगले साल amendment हुआ है, बड़े गचब के लोग है, वो और हार जाते हैं तो बाद में है न, क्या करते हैं, amendment कर देते लोग में, next year का amendment सुनो, आप सब परिशान हो जाओगे, next year से, illegal income is also chargeable to tax, but expenses related to illegal income, is not allowed as deduction, मतलब बड़ा, गेम किसी का भी हो, जीतेगा income tax department ही, समझना रिवा, you are thinking about the game, he has the whole system, इसका अपना पूरा system है, system का spelling S-Y-S-T-U-M-M, समझना रिवात, सो बताइए अब, आज का इशु, हमने आज इसका कर लिया, is illegal income also chargeable to tax, yes, illegal income, judgment का नाम है, T.A. Qurayshi's judgment, supreme court judgment है, it becomes law, yes or no, दूसरा, is gift an income, the answer is yes, yes, वो taxable है या नहीं, आगे discuss करेंगे, it's an income, yes, it's an income, तीसरा case, मैं रस्ते से जा रहा था, भेलपूरी खा रहा था, पान्सो का नोट मिला, is it an income, well, it's an income, we will show it or not, it's a different matter, if you show it, what happens, if you don't show it, what happens, we have to discuss, but is it an income, income, yes, so कोई भी चीज़ इनकम है या नहीं है, कोई भी चीज़ इनकम है या नहीं है, यह इसके type of receipt पे depend करती है, किस पे depend करती है, बोले जल्दी से, type of receipt पे depend करती है, तो आईए जरा लिखते हैं, दो मिनिट पर, अच्छा मेरे regular time तो उत्ता को लें दो, मेरे time क्या है, एक तीस, तुमारी घड़ी देख लो, अब भी मेरे पास दो मिनिट बाग की है, बरे बरे की नहीं, मैं मेरे time तो लूँगा ना यार, ऐसा मत करो न, तुमारी लिए मैं कित ता, मेरे बीवी बच्चो को छोड़ के आया, income, the word income is defined in income tax act, the word income is defined in income tax act, इधर देखो, आपके ही बुक में section 224 पे क्या लिखा है बिटा, income, 224 पे आपकी बुक में क्या लिखा है बिटा, income, under section 2 subsection 24, income can be legal और illegal, judgment का नाम याद नहीं आ रहा, T.A. Qureshi Judgment, Supreme Court, income means receipt, but every receipt is not an income, income means receipt, but every receipt is not an income, income means receipt, but every receipt is not an income, done, चलो, बुक बंद करो, रिवाइस करेंगे, बुक बंद करो, रिवाइस करेंगे, ठीक है, इसके बाद costing का लेक्टर है, अभी शेक सर का, and then शाम में पांच बजे, अकाउंट, इस, ओके, चलो, have a revision, देखो क्या हुआ, आज हम लोग आए, आज हमने सबसे पहले समझा कि law में जो amendment आते हैं, वो amendment क्या किसी को सपना आता है कि amendment कर देना चाहिए, नहीं, तो हमने समझा law कैसे वक करता है, law maker, इधर देखो, law makers, law implementers, law interpreters, law maker law बनाते हैं, implement करते वक दिक्कत आई, तो implementers, makers को बताते हैं, अगले साल amendment करना है, फिर आपके और department के बीच में हो सकता है, dispute हो जाए, चीजों को लिकर के, तो case laws भी, क्या करते हैं, अगले साल के law का part बनते हैं, जब TA कुरेशी judgment हुआ, तब जाके अगले साल law में amend हुआ, कि income तो tax करेंगे हम, expenses allow, so amendment इस तरह से बनता है, ठीक है, इसके बार हम घुसे next word के अंदर में taxes, taxes कित्य प्रकार के हो दे बिचा, दो, direct tax और indirect, क्या direct tax personal income पे दिना पड़ता है, yes, indirect tax impersonal income पे दिना पड़ता है, yes, direct tax कैसा nature का है, progressive, progressive मतलब higher the income, higher the tax, IDT कैसा है बिचा, regressive, regressive, सब लोग revision में साथ दो, bag back, सब छोड़ दे, revision में ध्यान दे, ते को घर जाके पड़ने की जड़त नहीं पड़ीगी, मेरी guarantee, regressive basis, regressive basis मतलब income से कोई लेन दे नहीं, सब के लिए, same, yes or no, right, इसके बाद में, tax में क्या सिर्फ tax collect होता है, नहीं, tax also include, surcharge and CES, क्या surcharge income exceed a prescribed limit, HEC is applicable even if there is a tax, yes, okay, so every year 1961 का law हम 2023 में पड़ रहे, why, because of budget, budget से क्या आते है, amendment, budget कितने तारीक को आता है, 1st February, कौन प्रेजन करता है, finance minister, as per fiscal responsibility and budget management, act, in the year of election, एक budget की दो budget, otherwise, एक budget आएगा, budget में amendment आते है, yes or no, amendment is nothing but proposed, change, IDT के amendment में कबसे applicable होते है, उसी राच से, DT के amendment में कबसे applicable होते है, 1st day of next year, and hence act 61 rules, 62, यार आएगा, bro, हा, इसके बाद हमने section पड़ा, the act will be called as income tax at 1961, it is applicable to all of India, India, extend up to 200 nautical miles, वहा से खुसे section 4 में, section 4 का पहला वर लिकाता, income, हम income भूनने निकल गए, income को हमने discuss किया, अब तक सिब दो वर्ड पडे, income, defined है, definition निपडी, हा, पर इस बारे में discuss कर दिया, income tax has nothing to do with legal or illegal, इस पर हमने एक judgment समझा, T.A. कुरेशी judgment, is this done, thank you, bye अच्छो, any student, any kind of doubt, please come, online वालो, आपके कोई doubt है, please ask, Sachin लिख रहा है, I love you, okay, I love you too, इंडिया का लोई यह है, कहता है, कि the moment gift is received, it's an income, sir, मजा आ गया, thank you, सर, illegal income दिखाया नहीं, तो क्या होगा, दो दिन रुख, दो दिन में समझाता हूँ, illegal income दिखानी तो क्या होगा, दो दिन बात का concept है, CES, ना divide होता है, ना center के पास रहता है, उसको सिर्फ center के पास रखा जाता है, जिस purpose है, उस purpose के लिए यूजि किया जाता है, उसका division का कोई लिन्दे नहीं है, सेक्स फिक्स परसेंटेज का होता है फूर परसेंट बिल्कुल ऐसा होगा पर जो इतने हाई इंकम अंड कर रहे हैं लॉजिकली सोचके देखें ना उनको फरक भी पढ़ रहा है कैस से एक एक्स्ट्रा परसेंट देने से उनको कोई फरक नहीं पढ़ रहा सेक्शन 298 एक्स्प्लेन करूं सेक्शन 298 के अंदर में सेंट्रल गवर्मेंट के ने पावर दिया है CBD को कि वो जनरल या स्पेशल और निकाल करके जहां लॉज को इंप्लिमेंटेशन डिफिकल्टी आ रही है वो इंप्लिमेंटेशन कर सकते हैं उसको वो इंप्लिमेंटेशन कर सकते हैं हां जी पूछेंगे न अगर मान लीजे मैंने बोल भी दिया इंकम टेक्स देपार्टमेंट को कि मैं भी यह जुआ खेलता हूं उससे पैसा आता है तो income tax department max to max क्या कर सकता है इसे पुलिस को बता सकता है they cannot take action क्यों अरे भाई एक मिनिट वो पुलिस को जाके बता भी देंगे मेरी जो income है वो तो पिछले साल की है जिसमेर को भी tax भरना है और जो current year की income आईगी हम उसको current year में deal करेंगे मान लेज़े गर income एक limit के उपर जाए नहीं रहा हमें साल tax नहीं देंगे फिर पुलिस कारवाई होगी सब होगी सब होगी चलते रहेगा बाहर आऊँगा फिर वापस कभी ना कभी तो कुछ करूँगा बिलकुल अगर income कमाई है और limit से उपर है तो tax तो आएगा नवरो एक मिनट सिफ क्यामरे सटना और भी कुछ डाउट है हाँ सर what is advance tax आगे आएगा premature question है एक मिनट यहाँ पर जित्ते हैं मैं सब के सवाल के जाओ दूँगा एक मिनट रुको सिर सर टेलिग्राम ग्रूप टेलिग्राम ग्रूप कल रात में बनाया है बहुत सारे बच्चे जॉइन किये हैं अल्रेडी टेलिग्राम ग्रूप बन चुका है हाँ जी कल डिसकस होगा क्या माईनर को भी income tax लगता है क्या कल डिसकस होगा person की definition नहीं वेल्ट टैक्स जो लगता था वो आपकी प्रॉपर्टी का वैल्यू अगर उस लिमिट से उपर जाता था तो लगता है सर्चार्ज आपकी income limit के उपर से specific purpose के लिए use होता है न सरकार में तो सर्चार्ज अगर income एक लिमिट के उपर जाता है इसका आपकी property से कोई लिए निन नहीं है अगर illegal income कोई दिखाएगा ही क्यों ऐसा नहीं होता अगर नहीं दिखाया तो क्या होगा यह हम tax rate में discuss करेंगे कि मानलो तुमने दिखाया है नहीं पर income tax department ने पकड़ लिया होता है न रेड 200 करोड मिले 50 करोड मिले तो जब मिलेगा तो उस दिन क्या होगा वो discuss करना है अपने को इसको कहते है undisclosed income आपके chapter में लिखाया पीछे end में जनरली नहीं फिर नहीं उस case में नहीं पड़ यह existing government decide करती है उसको क्या करना है आप जितने लोगों का यह सवाल है न कि illegal income हुआ तो फिर इसको दिखाएंगे कैसे और tax कैसे करेंगे नहीं seize करने का right नहीं है ना income मैंने कम आई है max to max तुम क्या ले सकते हो tax काई को पूरा लेंगे max rate of tax लेंगे ना आप penalty 100% लगाओगे वो भी tax का आप income ही tax नहीं कर सकते ना मैंने जितना कम है वो पूरा दे दे मैं क्या बोलूगा भाई मेरा घर परिवार कैसे चलाओ मैंने bank loan पे लिया है हाँ तो यह उसका profession है ना पूलिस देखते बैटेगी है कि उसको जेल में डालना है उसका यह activity बंद कर दो यह पूलिस देखते बैटेगी income tax में हम यह देखेंगे अगर यह income है तो हम इसको tax कर देंगे सब जगा मतलब रोड से भी हो रहा है मानले ट्रक लेके आ रहे तो उस पर भी है जिस साल में बिटा election होते है अब फरवरी जैसे 2014 में election होगा तो फरवरी में एक budget लाना है वो तो custom है वो लाएंगे पर वो interim budget होगा ठीक है अब जून में election हुआ फिर नई सरकार आई अब नई सरकार फिर से एक बार session लेती है और उसमें बढ़नता है वो होता है final budget यह तो सिर्फ इंदा year of election है 2024, 2025 में यह थोड़ी न हुआ, 2025 में तो सिक final budget ही आएगा न 2024 में यह आएगा after election, date देख, February से जून, July से आगे यह March होना चाहिए, July अगस्ट में आएगा from March, एक मिनट नहीं, understand, क्योंकि जो आपने law लेके आया उसमें मेरे को भी तो dispute हो सकता है न, जैसे आप आगे चलके कई जगह पे देखेंगे, कि आप law लेके आ गए पर आपका यह जो law है में dispute पे हैं, for example, Companies Act ने कहा CSR expenditure इंकर करना है, ठीक है, अब मैंने खर्चा किया क्योंकि Companies Act बोल रहा, अब मैंने खर्चा कर दिया Companies Act बोल रहा तो, मैंने P&L को debit कर दिया, Income Tax Department वाला बोलता है, यह business का खर्चा है ही न, यह मैं क्यों allow करूं, यह business का खर करो, बिल्कुल, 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 वो पुलिस देखते बैटेगे, यह हमारा काम नहीं है, लीगल, इल्लीगल वाला मैटर, पुलिस हैंडल करते बैटे, अमेंड्मेंट जब आता है, यह discussion हो करके, यह Finance Act का पार्ट बन जाता है, Finance Act में जो अमेंड्मेंट होते हैं, वो Income Tax का पार्ट बनते हैं, सो बजट में चेंजेस आये, यह चेंजेस जैसी अपरूव होगा, इट बिकेम पार्ट अपार्ट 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 फाइनस Act में से रिलेवेंट जगह पर ही इंकम टाक्स में शट किया जाता है, अरे भाई, जूलाई से मार्च तक चलेगा ना, तू आपस समझ, एग रहा, एक फरवरी दोजार चोईस, existing Modi government चल रही है, पर एक फरवरी दोजार चोईस को बजट तो लाने ही पड़ेगा बिटा, निर्मला सितरमन जी इस बजट को प्रेजेंट करेगी, अब जिस साल इलेक्शन होगा, प्रधान मंत्री के इलेक्शन जून तक के खतम होते हैं, मार्च से चालो के, जून में खतम होए, सपोज मोधी जी वापस आए, अब नई government ये भी तो अपना Parliament session लेगी कि नहीं लेगी, तो ये जुलाई या अगस्ट में होता है, ये अपना नया session लेंगे, जो interim budget बना यहाँ पे, ये फरवरी से लेकर के कब तक चल रहा है, जुलाई तक के चल रहा है, अब जुलाई में पहली बार government बन के आएंगी, मोधी जी बोलेंगे, हमार को इत्ता प्रजन प्रतिसाद म मिलाई ये वो, तो अब जो नया finance minister आएगा, क्योंकि नई सरकार में finance minister बदल भी सकता है, अब नया budget प्रिपेर होगा, वो जुलाई से लेकर कब तक चलेगा, मार्च दो हजार पचीस, अब समझ में आया गेम, अब एक फरवरी दो हजार पचीस, जो भी नया finance minister है, ये एक दो बजट आये, क्योंकि सरकार बदल सकते थी, अब ये सरकार तो अगले चार साल रहेगी, रहेगी, अब ये सिर्फ ग्याप की वज़ेसा होता रहा है, जो इलेक्शन की ग्याप का राने शलिये तो बस, जो दस रुपए की पतंग कर ते आपने, चार रुपए में उसमें प्रुफिट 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 इस कंसिडर आइज इंकम अली, कल समझेगा, वही बता रहा हूं, दस ग्रुपए तुन्हें रिसीव किये, पर चार खर्चा भी तो किये, तिरको बोलेंगे दस पर टैक्स दे, तू क्या बोलेगा एक मिनिट, चार मेरे खर्चा भी मेरा टैक्स मत करो, इनकम प्रे टैक्स करो मेरे, गे इंकमे दूख करो अट प्रुमथिट ग्या किया, क्या, क्या, अपस बूल सर्चाज का गन्चप्ट अभी हमने डिसकसी नहीं किया दू दिन लगेंगे वहाँ पहुचने के लिए मैं समझा रहा हूँ बेटा मैं समझ गया तेरा सवाल क्या है hold on very early question है सर्चाज word पढ़ा है एक लोग को लगाता है दूसरा अगर लोग के implementation में कोई issue है जैसे court लोग बनाने वाले अथोरिटियों के MLJ उसने लोग बनाके रख दिया तो court की जुरती क्यों है क्योंकि असेसी का opinion law makers मैंच नहीं कर रहा तो वो court में relief मंगने जा रहा कि यह जो law यह गलत बनाया तुमने जैसे अगर तू देखेगा transgenders अब तक के हम सिर्फ दो ही community रखते थे male और female अब इस law से किसको दिक्कत थी जो third category है इसको दिक्कत थी that is transgender वो कह रहे थे हम भी तो right